हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing very well. मैं हूं Joshika from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हो Physics, Chemistry, Biology, Maths absolutely for free at LearnoHub.com। तो बच्चों आज से स्टार्ट करने वाले हैं हमारे NCERT solution class 12th के चैप्टर का नेम आपको दिख रहा है, that is nuclei. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं from question number 14 to question number 31, क्योंकि हमने प्रीवियसली भी इसके कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस कर चुके हैं, तो जाके आप उनको भी देख सकते हो। और उसके पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे पहले इस चैप्टर का आपको ना वन शॉट वीडियो देख लेना है, जिसके बाद आपके सारे कंसेप्ट होने वाले हैं एकदम से क्लियर। तो जल्दी से रेडी हो जाइए मेरे साथ साथ अपने NCERT सॉल्यूशंस की प्रैक्टिस करने के लिए। तो बच्चों आपके स्क्रीन पर है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि आज के सेशन का बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन है। ठीक है, इसमें बोला गया है कि जो न्यूक्लियस है नियॉन का, that decays by beta minus emission. Write down the beta minus decay equation and determine the maximum kinetic energy of the electrons emitted and given that आपको मास दिए नियॉन और नियॉन और सोडियम का। ठीक है, अब बीटा माइनस डिके इसके पहले पता होना चाहिए, जो कि मैंने आपको बताया हुआ है प्रीवियस क्लास में, कि जो बीटा माइनस जब डिके होता है तो वहाँ पर जो आपके प्रोटॉन है वो इंक्रीज हो जाते हैं, उसमें आप इंक्रीज हो जाता है और रिलीज होता है इलेक्ट्रॉन एंड एंटी न्यूट्रिनो। ठीक है, ओके मैम, यहाँ तक आपने बताया हुआ है। तो जब आप इस, इस आप इसका करोगे, इस आइटम का, तो क्या होगा, नियॉन 1023 का आप करने वाले हो बीटा माइनस डिके। तो यहाँ पर आपके प्रोटॉन बन अब बढ़ जाएगा, तो ये किसका हो जाएगा एटॉमिक नंबर आपका हो गया सोडियम का, और मास नंबर सेम रहेगा, plus minus one electron zero plus anti neutrino. ठीक है, अब यहाँ पर इसका क्या करोगे, फिर आप क्या निकालोगे, यहाँ पर मास डिफेक्ट निकालोगे। मास डिफेक्ट की अगर बात करें सम ऑफ इनिशियल मास, तो वहां पर आपका आएगा mass of neon which is 1023। यहां से आप माइनस क्या करोगे, इलेक्ट्रॉन का मास क्यों कर रहे हो, क्योंकि आप कंसीडर करते हो यहाँ पर न्यूक्लियर मासेस, तो इलेक्ट्रॉन का मास हो जाएगा जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है उतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो 10 एम ई। ठीक है, माइनस यहाँ पर होने वाला है mass of sodium 11 sodium 23 minus कितने इसमें सोडियम में इलेक्ट्रॉन्स है, तो 11। ठीक है, plus mass of electron. ठीक है, यहाँ तक हमने समझ ली सारी बात। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करोगे तो क्या बच रहा है, तो आप देखोगे mass of 10 neon 23 minus 10 M E minus mass of 11 sodium 23, ये minus M E plus M E हो गए माइनस टेन एम ई और माइनस टेन एम ई यहाँ पर ये हो जाएगा प्लस टेन एम ई। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये दोनों हो गए आप कैंसिल, जैसे ही ये कैंसिल हुए आप हो जाओगे खुश, है ना, तो खुश हो गए। तो यहाँ पर आपको ये और इसका मास तो गिवन है, जल्दी से रख देते हैं। तो ये होगा 22.994466 माइनस सोडियम का मास है 22.989770, और जब आप इन दोनों को माइनस कर लोगे तो आपका आंसर मिलने वाला है इन टर्म्स ऑफ यू. कितना आ रहा है, 0.004696 यू। ठीक है, अब आप क्या करो, यहीं पर ही आप इसको कन्वर्ट कर लो M E V upon C square में, तो ये हो जाएगा 0.0046964 multiply 931.5 M E V upon C square. अब आप निकालना चाहोगे क्या, क्यू वैल्यू, तो क्यू वैल्यू आपकी होती है डेल्टा एम सी स्क्वायर। जब आप सारी वैल्यूज को यहाँ पर रख दो तो ये हो जाएगा 0.0046964 multiply 931.5 M E V upon C square multiply C कर दो, कैंसिल आउट, ये आपका सॉल्व होकर आएगा 4.374 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये आपका क्या आ जाएगा, क्यू वैल्यू आ गई। अब अगर बात करें किसकी, काइनेटिक एनर्जी की, तो आप यहाँ पर इस इक्वेशन में देखोगे कि जो आपका मास ऑफ सोडियम, सोडियम है that was much much greater than this one, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन से। इसका मतलब जो आपकी क्यू वैल्यू होगी वो क्या होगी, kinetic energy of sodium plus kinetic energy of electron plus energy of anti neutrino. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगी, निग्लिजिबली जीरो। अगर ये निग्लिजिबली जीरो है और आपको क्या बताना है कि maximum kinetic energy of the electrons emitted, अगर आपको इसकी मैक्सिमम एनर्जी चाहिए, मतलब इसकी आपको क्या चाहिए होगी, मिनिमम एनर्जी। मिनिमम एनर्जी हो सकती है कि जीरो भी हो सकती है। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है इलेक्ट्रॉन की वो किसके बराबर हो जाएगी, क्यू वैल्यू के। वो कितनी निकल कर आई है आपकी, four, four point three seven four mega electron volt. आप चाहो तो इस मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कन्वर्ट कर सकते हो जूल में। कन्वर्जन मैंने बताया हुआ है कि 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होते हैं 1.6 into ten to power minus nineteen joule. अगर मेगा इलेक्ट्रॉन होंगे तो वो हो जाएंगे 1.6 into ten to power minus thirteen joule. तो यहाँ पर उसका मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको आंसर आपका मिल जाएगा जूल में।
इसका मतलब इस क्वेश्चन को हमने कर दिया है पूरा सॉल्व, तो देखेंगे अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा अगला क्वेश्चन जिसका नंबर हो गया है 13.15। 13.15 में बोला है the Q value of a nuclear reaction A plus B gives C plus D is defined by Q is equal to mass of A, MB minus MC minus MD और और फिर मल्टीप्लाई किससे किया C. What is this value? तो आप कहोगे this value is delta M. बिल्कुल सही कह रहे हो। Where the masses refer to the respective nuclei, और जो ये मासेस है वो क्या है, न्यूक्लियाई के मासेस है। Determine from the given data Q value of the following reactions and state whether the reactions are exothermic or endothermic. जो रिएक्शन है वो एक्सो है कि एंडो, ये भी बताना है। अब सबसे पहले तो ना ये बताओ कि एक्सो कब बोल सकते हैं और एंडो कब बोल सकते हैं। अगर आपको एंडो बोलना है तो एंडो में क्या होगा, तो यहाँ पर एंडो में होता है हीट का हीट एब्जॉर्ब्ड। अब जब हीट एब्जॉर्ब्ड होती है तो ये रहता है जो आप इसकी जो क्यू वैल्यू है दैट इज नेगेटिव। अगर क्यू वैल्यू नेगेटिव है तो आप बोलोगे एंडोथर्मिक है। कैसे बताओ, एंडो, एंडो मतलब एन आ रहा है ना, मतलब नेगेटिव, ठीक है। एंड अब बात करें अगर एक्सो की, तो एक्सो में क्या होगा, हीट रिलीज्ड होती है। अब जब हीट रिलीज्ड है तो इसकी जो क्यू वैल्यू है that is positive. If positive then you will conclude that it is exothermic reaction. अगर नेगेटिव आती है Q value then you will conclude that it is endo. ठीक है, यहाँ तक बात हमने समझ ली। अब देखते हैं इसके फर्स्ट पार्ट में जहां पर आपको बोला है कि one H one plus three H one gives two H one and plus two H one, ठीक यही है ना, ओके। अब अगर इससे पहले यहाँ पर Q की बात करें तो Q is what, तो अभी आपने मैंने पहले भी बताया डेल्टा एम सी स्क्वायर, यही होता है। अब यहाँ पर अगर डेल्टा एम की बात करें फॉर फर्स्ट पार्ट तो क्या होगा, तो आप कहोगे that is mass of one H one, और क्या मैं इलेक्ट्रॉन को माइनस करूं, कर देते हैं, क्योंकि मुझे किसके मास कंसीडर करने हैं यहाँ पर, यहाँ पर दिया गया था न्यूक्लियाई के मासेस, तो एक इलेक्ट्रॉन, ओके। फिर यहाँ पर है plus mass of three H one minus mass of electron, okay. अब माइनस होगा प्रोडक्ट वाला, प्रोडक्ट में क्या है टू एच वन ट्वाइस है, ठीक, तो मैं यहाँ पे लिखूंगी mass of two H one माइनस इलेक्ट्रॉन, फिर plus mass of two H one minus M E. Okay, ठीक, ये minus M E minus M E आपके क्या हो जाएंगे, माइनस टू एम ई, यहाँ पर भी minus two M E, but यहाँ पर साइन माइनस है तो ये क्या होने वाले हैं, प्लस। इसका मतलब ये क्या हो जाएंगे, ये सारे हो गए मेरे कैंसिल आउट। ओके, तो मैं इसको लिखती नहीं लिखती कोई फर्क नहीं पड़ता फॉर this case. अब यहाँ पर क्या बचा मेरे पास, mass of one H one minus mass of three H one, और ये क्या हो जाएगा, minus twice of mass two H one. ठीक, ये हो गया। अब जैसे मैंने इसको देखा तो मुझे अब इसके बाद दिख गया मेरा ये वाला पार्ट दिख रहा है ना, जहां पर आपके पास सारे ही मासेस गिवन हैं। एक मास है mass of two H one and mass of three H one. यहाँ पर मुझे जरूरत है थ्री एच वन और टू एच वन और वन एच वन। अब ये वन एच वन कहाँ से आएगा, तो जल्दी से जाओ इसके पहले वाला जो वीडियो है जहाँ पर सबसे पहले फ्रंट जो था उसमें स्टार्टिंग थी कहाँ से, इंपॉर्टेंट डेटा से, जहाँ पर आपको मास ऑफ वन एच वन भी दिया गया है। So the mass of one H one जो मैंने यहाँ पर लिख दिया है इसको आपको यूज करना है, that is one point zero zero seven eight two five U. Okay, यहाँ पर मैं सारी वैल्यूज को अब रखती हूँ, तो यहाँ पर इसका मास रखूंगी one point zero zero seven eight two five minus mass of three H one. What is the mass of three H one? तो आप कहोगे ये रहा ma'am three point zero one six zero four nine. Okay, and यहाँ पर ये जो है यहाँ पर ये प्लस रहेगा, देखो ये प्लस है, मैंने यहाँ माइनस लगा दिया था, इसको आप प्लस कर लेंगे, यहाँ पर भी प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस ट्वाइस मल्टीप्लाई कितना है टू एच वन का two point zero one four zero two. Okay, फिर यहाँ पर आप देखोगे तो इनको प्लस करोगे, फिर जो प्लस करने का इसको माइनस करोगे तो आपको आंसर मिलने वाला है minus zero point zero zero four three three four U. अब जैसे मुझे डेल्टा एम मिला वो भी मुझे नेगेटिव में मिला, तो मैं यहाँ से ये तो समझ गई कि ये जो मेरी क्यू की वैल्यू आएगी वो मेरी नेगेटिव में ही आएगी। ठीक है, अब देख भी लो क्यों आ रही है नेगेटिव में, क्योंकि यहाँ पर मैं जानती हूँ कि मेरा जो क्यू है वो होता है डेल्टा एम सी स्क्वायर, ये मेरा यू में है, जिसको मैं कन्वर्ट भी कर लूँ तो ये रहेगा नेगेटिव में minus zero point zero zero four three three four multiply nine thirty one point five M E V upon C square. ठीक है, मैंने हम कर लिया। अब यहाँ से क्यू की वैल्यू देखोगे तो वो क्या हो जाएगी, Minus four point zero three three M E V upon C square multiply C square जो हो गया कैंसिल, और ये आ गई minus four point zero three three M E V. यहाँ से मुझे जैसे ही क्यू की वैल्यू मिली और जो मैंने अभी कहा था कि वो नेगेटिव में ही मिलेगी, वो नेगेटिव में ही मिली। जैसे ही मुझे नेगेटिव में मिली, मैंने यहाँ पर देखा, यहाँ पर, और मैं समझ गई कि ये जो मेरी रिएक्शन है ये क्या है, मेरी एंडोथर्मिक है। इसका मतलब इसका जो फर्स्ट वाला है वो क्या है, अपना एंडोथर्मिक रिएक्शन है। अब देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। आप सेकंड वाले को देखोगे, सेकंड वाले में क्या है, आपका रिएक्टेंट है twelve, twelve C six, twelve C six को प्लस करके आपको प्रोडक्ट क्या मिल रहा है, twenty ten neon plus four two helium, ठीक है, यही मिल रहा है, ओके। अगर यहाँ पर भी सेम लॉजिक है फर्स्ट अप्लाई करें तो पहले आपको निकालना पड़ेगा डेल्टा एम। डेल्टा एम निकालोगे तो क्या होता है, nuclei masses of reactant side minus nuclei masses of product side, okay. तो यहाँ पर भी देख लेते हैं, तो ये हो जाएगा mass of twelve C six minus six M E, फिर आप लिखोगे plus mass of twelve C six minus six M E, ये तो आपका क्या हो गया रिएक्टेंट साइड। फिर आप माइनस करोगे प्रोडक्ट साइड जो कि होने वाली है twenty neon ten minus ten mass of electron plus mass of four two helium minus two M E, ये हो गया यहाँ तक। अब जैसे ही आपने देखा ये हो गया minus ten M E minus two M E, that is minus twelve M E, और यहाँ पर भी माइनस ट्वेल्व एम ई, और यहाँ पर तो ऑलरेडी नेगेटिव है, तो क्या हो जाएगा minus twelve M E plus twelve M E जो कि होने वाले हैं कैंसिल आउट। तो मैं यहीं से इनको कैंसिल कर देती हूँ आपको समझने के लिए। अब मेरे पास क्या बचेगा, आप कहोगे ये बचेगा twice of mass twelve C six minus mass of twenty neon ten minus mass of four helium two, यही बचा मेरे पास, कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे ही मुझे ये देखा तो मैंने यहाँ पर देखा ये मासेस हैं, ये मासेस की वैल्यू तो मुझे यहाँ पर दी गई है, ट्वेल्व सी सिक्स की कितनी दी है तो ट्वेल्व दी है, तो ये हो जाएगा two multiply twelve minus neon की कितनी दी है तो आप कहोगे that is nineteen point nine nine Two four three nine minus, अब हीलियम की बात आई तो फिर से जाके अगर देखोगे ना इंपॉर्टेंट डेटा वाला तो वहां पर मेंशन है, तो यहाँ पर मैं उसको लिख देती हूँ, that is four point zero zero two six zero three. अब जब इसको माइनस करोगे तो आपको आंसर मिलेगा डेल्टा एम का zero point zero zero four nine five eight U, ये आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई। अब मुझे ये मिला किस में है, यू में मिला है, और मुझे ये भी दिख गया कि ये पॉजिटिव आया है। जैसे ही मुझे ये दिख गया पॉजिटिव है तो मेरे दिमाग में कहीं ना कहीं आ गया कि ये जो रिएक्शन है कहीं ना कहीं ये एक्सोथर्मिक होने वाली है। चेक कर लेते हैं, पहले इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। Zero point zero zero four nine five eight multiply nine thirty one point five M E V upon C square. जैसे आप क्यू देखोगे तो वो हो जाएगा डेल्टा एम सी स्क्वायर, जिसका आंसर आएगा four point six one eight three double seven M E V. और मुझे ये दिख गई ये क्या है, मेरी पॉजिटिव है, इसका मतलब ये मेरी है एक्सोथर्मिक। बस मुझे मेरा फाइनल रिजल्ट मिल गया, जो मुझे कंक्लूड करना था कि एक्सो है एंडो है, मैंने बता दिया एक्सो है भाई, ठीक है। तो इसका मतलब हमने ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसको भी कर देते हैं लॉक और चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जिसमें बोला है suppose we think of fission of, uh, fifty six twenty six iron nucleus into two equal fragments, जिसमें इक्वल में आपको मिले हैं twenty eight aluminium thirty, is the fission energetically possible? Argue by working out Q of the process given the mass of iron and mass of aluminium given है। Okay, अब यहाँ पर बोला है कि क्या फिजन पॉसिबल हो, कैसे पता चलना है Q की वैल्यू से। तो फिजन का पॉसिबल होता है जब हमने अपनी एनसीईआरटी पढ़ के देखा होगा कि अगर Q की वैल्यू पॉजिटिव आई तब तो वो पॉसिबल रहेगा, क्योंकि आपकी जो रिएक्शन है तब वो क्या होती है, एक्सोथर्मिक होती है। अब अगर Q की वैल्यू नेगेटिव आई तो आपका जो फिजन है वो एनर्जेटिकली पॉसिबल नहीं होता है। अब यहाँ पर यही बोला ना Q की वैल्यू पहले निकालनी पड़ेगी क्योंकि Q के वैल्यू पर ही वर्क करके आंसर देना है, ठीक। तो पहले हम रिएक्शन लिखे तो रिएक्शन क्या होगी, तो 56 आयरन 26 को आपने क्या करा, इस न्यूक्लियस को दो इक्वल फ्रेगमेंट्स में डिवाइड करना है, that is twenty eight thirteen aluminium plus twenty eight thirteen aluminium. Okay, अब अगर मैं डेल्टा एम की बात करूं तो डेल्टा एम क्या हो जाएगा, मास ऑफ आयरन, मतलब रिएक्टेंट साइड का 56 आयरन 26, ओके, माइनस, अब मैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का माइ-, जो मास है वो मैं माइनस कर रही हूँ, मतलब मैं आप समझ लो कर चुकी हूँ, क्योंकि ना वो कट जाएगा, 26 ही आएगा यहाँ पर, ये 13 13 निगेटिव पॉजिटिव कैंसिल हो जाएंगे, तो इसलिए मैं यहाँ पर मेंशन नहीं कर रही हूँ, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि वो हमें करना पड़ेगा क्योंकि हम यहाँ पर कंसीडर करते हैं न्यूक्लियाई के मासेस। ठीक है, अब यहाँ पर ये हो जाएगा minus twice of 28 13 aluminium. यहाँ पर मेरे पास मासेस ऑलरेडी गिवन है, तो मैं यहाँ पर मैं लिख रख दूंगी fifteen five point nine three four nine four minus twice of twenty seven point nine eight one nine one. ठीक, जैसे आप इसको माइनस करोगे, मल्टीप्लाई करोगे पहले, फिर माइनस करोगे, कितना मिल रहा है, तो ये आपको मिलेगा माइनस का zero point zero two triple eight U. ठीक है, जैसे मुझे डेल्टा एम नेगेटिव दिख गया, मुझे समझ में आ गया कि ये जो मेरी रिएक्शन आने वाली है वो आएगी मेरी एंडोथर्मिक। ठीक, यहाँ पे मैं इसको कन्वर्ट भी कर लूँ तो क्या हो जाएगा, minus zero point zero two eight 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 multiply nine thirty one point five M E V upon C square. Hence the Q value is equal to delta M C square, which is negative 26.902 mega electron volt. मुझे Q की वैल्यू मिल गई। जैसे Q की वैल्यू मिली, मैंने यहाँ पर देखा कि Q की वैल्यू आ गई है मेरी नेगेटिव, that is endothermic. और एंडोथर्मिक जब होती है तो आपका जो फिजन है वो एनर्जेटिकली पॉसिबल नहीं होता है, not energetically possible. तो हमने अपना आंसर दे दिया, और किस तरीके से देना था, जो क्वेश्चन में बोला था कि क्यू की वैल्यू के थ्री, क्यू की वैल्यू के थ्रू, वही मैंने करा, वही आपने करा, और आपने कंक्लूड कर दिया कि ये पॉसिबल नहीं है। अब इस क्वेश्चन को भी करते हैं लॉक और चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा सेवनटीन्थ क्वेश्चन, जिसमें बोला है the fission properties of 239.94 plutonium are very similar to those of 239.92 uranium. The average energy released per fission is 180 mega electron volt. How much energy in mega electron volt is released if all the items on 1 kg of pure 239.94 plutonium undergo fission? यहाँ पर अगर बात कर रहे हैं तो ये बो-, उन्होंने बोला है कि जो इसकी प्रॉपर्टीज है वो सिमिलर है यूरेनियम की, और यहाँ पर आपके पास गिवन उन्होंने दिया है average energy released per fission 180 mega electron volt, और आपसे पूछा गया है टोटल एनर्जी रिलीज्ड कितने में, 1 kg of, 1 kg of pure two 39 प्लूटोनियम 94 में, ठीक है, 239 प्लूटोनियम 94 की। तो इसको देख के हमें ये समझ में आ रहा है कि इसका जो मास नंबर है वो है आपका टू, 239। मतलब यहाँ पर Na में कितने ग्राम्स है, 239 ग्राम्स है। यहाँ से अगर मैं देखूं तो 1 ग्राम हो जाएगा एवोगैड्रो नंबर अपॉन 239। यहाँ पर आपसे डिमांड की गई है 1 केजी की, ठीक है, तो 1 केजी की, 1 केजी में मेरे होते हैं कितने, 1000 ग्राम्स। तो यहाँ पर 1000 ग्राम्स में इतना हो जाएगा, इतने क्या हो जाएंगे, नंबर ऑफ आइटम्स हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे लिखूंगी number of items contains in 1000 grams of pure 239 plutonium 94 is Na upon 239 multiply 1000, which is Na होता है मेरा 6.023 multi ten to the power 23 upon 239 multiply 1000, और ये आपका निकल कर आएगा 2.52 multiply ten to the power 24 items. तो जब ऐसे मुझे मेरे नंबर ऑफ आइटम्स मिल गए और मेरे पास एक एवरेज एनर्जी दी है पर फिजन की रिलीज जो हो रही है, तो इतने आइटम्स में कितनी होगी, तो आप मल्टीप्लाई कर दोगे इसको इससे, ठीक है, करते हैं। तो आप लिखोगे total energy released if all the items in 1 kg of pure 239 plutonium 94 undergo fission, कितना है आपका, तो आप कहोगे ये हो जाएगा ई एवरेज, जो आपकी एनर्जी एवरेज थी, मल्टीप्लाई जितने नंबर ऑफ आइटम्स हैं, और यहाँ पर ये थी 180 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, आपकी एनर्जी भी आएगी मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, और ये आपकी कैलकुलेट होकर आएगी 4.536 multiply ten to the power 26 mega electron volt. तो इतनी एनर्जी रिलीज्ड होगी जब आपका 1 केजी ऑफ प्लूटोनियम अगर आप उसको अंडरगो फिजन करते हो तो। आंसर मिल गया, 1 केजी का निकाल लिया। ऐसे अगर आपसे 2 केजी का पूछे या फिर किसी और उसमें आपसे पूछते हैं तो आप उसका भी निकाल सकते हो। सिर्फ यहाँ पर इतनी जो चीज़ है अगर ये समझ में आ गई तो आप कितने भी ग्राम्स का निकाल लोगे। बात हो गई क्लियर। तो चलो देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा एटीन्थ क्वेश्चन, जिसमें बोला है कि एक थाउजेंड मेगा वॉट का फिजन रिएक्टर है, consume half of its fuel in 5 years. How much uranium 235 92 uranium is contain initially? Assume that the reactor जो है ऑपरेट कर रहा है 80% of the time and that all the time generated arises from the fission of uranium 235 92 and that this nuclide is consumed only by the fission process. ठीक है, इतनी बात हमने इस क्वेश्चन में पढ़ ली, जहां से हमें ये समझ में आया कि पहले यहाँ पर पावर है फिजन प्रोसेस की, दैट इज 1000 मेगावाट और आप कह सकते हो ten to the power nine watt. फिर यहाँ पर हुआ क्या, जो इस रिएक्टर जो था उसने फ्यूल का हाफ मास उसने कंज्यूम्ड कर लिया 5 साल में। अगर पहले मास हमारा था एम नॉट, तो उसने 5 साल के बाद अब वो बचा जस्ट इसका हाफ। ठीक है, अब यहाँ पर और बात हो रही है हमारी यूरेनियम 235 92 की। ठीक, हम जानते हैं जब हमने एनसीईआरटी पढ़ी है अच्छे से, वहां पर देखा था कि one fission process of uranium 235 92 कितनी एनर्जी रिलीज करता है, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वो एनर्जी रिलीज करता है। अब इसके अगर नंबर ऑफ आइटम्स देख लें इसमें तो क्या होंगे, तो Na होगा आपका 235 ग्राम और आप कह सकते हो कि 1 ग्राम हो जाएगा Avogadro number upon 235 which is 6.023 into ten to the power 23 upon 235। Okay, अब अगर मैं यहाँ से देखूं कि मेरे पास एक फिजन प्रोसेस का है, नंबर ऑफ आइटम्स इतने हैं, तो मैं क्या निकाल सकती हूँ, total energy generated per gram of this uranium क्या हो जाएगी, 6.023 into ten to the power 23 upon 235 multiply 200 mega है तो ten to the power 6 और इलेक्ट्रॉन वोल्ट है कन्वर्ट कर लेती हूँ जूल में, तो ये हो जाएगा 1.6 point six into ten to the power minus nineteen और ये निकल कर आएगा आपका 8.2 point two into ten to the power ten joule per gram. तो टोटल एनर्जी हमने निकाल ली। ओके, अब यहाँ पर ये पावर दी है तो कुछ ना कुछ तो इसका यूज हो रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पर टोटल आपसे पूछा है कि इनिशियली इस यूरेनियम के पास में कितना मास था, ये पूछा है। हम जानते हैं कि जो हमारा पावर होता है that is energy upon time, ठीक। यहाँ से मैं ये भी बोल सकती हूँ कि जो मेरी एनर्जी है that is PT, ठीक। अब एनर्जी पर ग्राम तो हम ऑलरेडी निकाले बैठे हैं, बैठे हैं ना। अगर मैं यहाँ पर इसको अगर मुझे एनर्जी पर ग्राम में कन्वर्ट करना है तो मैं यहाँ पर मुझे मास लेकर आना पड़ेगा, ऐसा कुछ करना पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब इसको देखूंगी तो ये क्या हो जाएगा, जूल पर ग्राम हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो एम है, क्योंकि मेरा जो फाइनल आपका जो मास है वो आपका हाफ हो रहा है पाँच साल के अंदर, मतलब पाँच साल के टाइम में वो हाफ हो रहा है, तो मैं फाइनल मास ही लूंगी क्योंकि मुझे इनिशियल मास निकालना है। तो एम नॉट अपॉन टू हो जाएगा। यहाँ पर क्या आ जाएगी इसकी वैल्यू, तो आप कहोगे ये हो जाएगी मेरी eight point two into ten to the power ten, ठीक है। और यहाँ पर पावर है मेरी ten to the power nine और यहाँ पर अभी मैं रख दिया फाइव ईयर्स, ईयर्स है, ठीक है। अब देखो क्या करूंगी, अब यहाँ पर जो हमारी इक्वेशन कुछ इस तरीके की आपको दिख रही है, that is ten to the power nine multiply five year, एक साल में होते हैं three sixty five days, twenty four hours, sixty into sixty, यहां तक मुझे दिख गया, ठीक है। अब उसने बोला है कि ये जो रिएक्टर में ये जो प्रोसेस चल रही है उसने 80% ऑफ द टाइम को तो यूज करा है, मतलब इस टाइम का 80%, 80% that is 80 upon hundred, ये भी बात आ गई समझ में। अब यहाँ पर ये जो मेरा एम नॉट है ये कितना निकल कर आएगा, एम नॉट अपॉन टू, तो आप कहोगे मैम ये निकल कर आएगा जब मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, ये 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 तो सब हो गए कैंसिल, और ये कुछ आएगा मेरा one five three eight three four one gram, और आप कह सकते हो कि one five three eight K G। ये क्या आया है मेरा एम नॉट अपॉन टू, मतलब ये मेरा फाइनल जो अमाउंट है जो पाँच साल में हाफ हो रहा है वो आया है। तो ये मेरा इनिशियल कितना होगा, तो आप कह दोगे it is am not हो जाएगा टू मल्टीप्लाई one five three eight, जो कि आपका निकल कर आएगा three zero seven six K G। तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगी, जो इस क्वेश्चन में पूछा वही निकाल लिया, तो आप लिखोगे इनिशियली यूरेनियम 23592 हैज 076 kg। उसके पास इतना मास था जो कि पाँच सालों के अंदर हो गया 1538 केजी। तो इसका मतलब ये वाला क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो गया। थोड़ा सा अलग था, बहुत सारे लॉजिक यहाँ पर नहीं थे, बट हाँ एक दो लॉजिक थे लाइक दिस वन, और फिर आपको यहाँ से ये वाला लॉजिक पता होना चाहिए, और फिर ये वाला कंसेप्ट अगर नहीं आया तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। वैसे तो हो जाएगा, प्रैक्टिस करोगे तो अच्छे से हो ही जाएगा। चलो अब देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें बोला है कि how long can an electric lamp of 100 watt be kept glowing by fusion 2 kg of deuterium? Take the fusion reaction as this one. 2H1 को क्या कहते हैं, ड्यूटेरियम कहते हैं, plus 2H1 gives 3 helium 2 plus N plus 3.27 mega electron volt. ठीक, तो यहाँ पर आपको क्या दिया है, पावर दी है। अब मुझे पावर गिवन है और बात पूछी गई है कि 2 केजी में कितना मतलब उसको टाइम लग रहा है इस चीज़ को करने में। ठीक है, ये टाइम ही पूछा है, मतलब टाइम निकालना है। और इस इक्वेशन को देख के मुझे ये लग रहा है कि यहाँ पर दो ड्यूटेरियम मिलकर कितनी एनर्जी रिलीज कर रहे हैं, 3.27 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आप क्या कहोगे कि आप यहाँ से बोलोगे ट्वाइस ऑफ 2H1 कितनी एनर्जी दे रहे हैं, 3.27 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्यों दे रहे हैं ना ये, तो यहाँ से 1 कितना देगा, तो आप कहोगे 3.27 अपॉन 2 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसको मैं अगर कन्वर्ट कर लूँ इसको, ये एनर्जी को जूल में, तो कितनी हो जाएगी, 3.27 upon 2 multiply 10 to the power 6 multiply 1.6 into 10 to the power minus 19। Solve करोगे तो ये आपको मिलेगी 2.616 into ten to the power minus thirteen joule. तो 1 ड्यूटेरियम कितनी एनर्जी रिलीज करेगा, इतनी एनर्जी रिलीज कर रहा होगा। ओके, अब यहाँ पर इस ड्यूटेरियम को देख के मुझे ये दिख रहा है कि जो मेरा Na है वो कितना है, 2 ग्राम। तो यहाँ से जो 1 ग्राम है वो हो जाएगा Na upon two. बात कितनी की गई है, 2 केजी, यानी ये क्या हो जाएगा, 2000 ग्राम। तो 2000 ग्राम्स में होगा Na upon 2 multiply 2000 which is 6.023 into ten to the power 23 upon 2 multiply 2000। Solve करोगे हो गया 1000, और ये सॉल्व होकर आ जाएगा 6.023 into ten to the power 26 items. तो number of items in 2 KG of deuterium कितने हो गए, 6.023 into ten to the power 26। Number of items in 2 kg of 2H1। Okay, अब जैसे मुझे ये मिला तो मैं यहाँ से ये बता दूंगी कि total energy generated per gram of 2H1 कितनी हो जाएगी, 6.023 into ten to the power 26 multiply 1, और ये मल्टीप्लाई किससे कर दिया आपने, ये जो आपकी जूल में एक, अ, एक ड्यूटेरियम की आई थी उससे, तो ये निकल कर आएगा 1.576 into ten to the power 14 joule. तो टोटल एनर्जी निकल आई। अब मुझे ई मिल गया और ई एनर्जी जनरेटेड पर ग्राम मुझे मिला है, और मैं जानती हूँ कि पावर होता है एनर्जी अपॉन टाइम। यहाँ से एनर्जी हो जाएगा पी टी और टी हो जाएगा ई अपॉन पी। ओके, यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं आई। एनर्जी आई है मेरी 1.576 into ten to the power 14 upon power है मेरी 100, और ये कैलकुलेट हो जाएगा 1.576 into ten to the power 12 second. ये मेरा टाइम आया है सेकंड में, लेकिन इस सेकंड को मुझे कन्वर्ट करना चाहिए क्योंकि ये बात हो रही है फ्यूजन की, तो मैं ईयर में कन्वर्ट कर लेती हूँ। ठीक है, जैसे कि हमने वहाँ पर पूरा ईयर को लेकर आए थे ना सेकंड्स में, वैसे ही तो यहाँ पर ये हो जाएगा time is equal to divided by 365 multiply 24 multiply 60 minute और 60 सेकेंड, ये हो जाएगा कैलकुलेट होकर टाइम आपका निकल कर आएगा 4.99 into ten to the power 4 year. तो इतना टाइम लगेगा इस फ्यूजन प्रोसेस को होने में। ठीक है, आ गई बात समझ में। तो हमें टाइम निकालना था, उस टाइम को हमने निकाल लिया स्टेप बाय स्टेप चलकर। पहले हमने निकाली थी कि जो हमें एनर्जी दी है ये, इसका लॉजिक क्या है, फिर इससे वन ड्यूटेरियम में कैसे निकाल सकते हो वो निकाला। फिर आपने देखा कि यार ये नंबर दी है तो यहाँ से तो मैं नंबर ऑफ आइटम्स निकालूंगी। जैसे ही मुझे नंबर ऑफ आइटम्स और एनर्जी मिली, मैंने वहाँ से निकाली टोटल एनर्जी जनरेटेड। फिर मुझे पता है मुझे पावर गिवन, टाइम तो निकल ही आएगा कि रिलेशन इन दोनों के बीच में सेकंड में निकल आया। फिर मैंने उसे कन्वर्ट कर लिया ईयर में। बात हो गई क्लियर, नाइनटीन क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो गया। चलो देखते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है calculate the height of the potential barrier for a head on collision of two deuteriums. Hint है यहाँ पर जो हाइट है पोटेंशियल बैरियर की is given by the Coulomb's repulsion between the two deuteriums when they just touch each other. Assume that they can be taken as the hard sphere of radius 2 Fermi meter. ठीक है, तो बोला टच वो एक दूसरे को कर रहे हैं जस्ट। तो मान लेते हैं ये रहा हमारा ए ड्यूटेरियंस और ये रहा हमारा दो दूसरा वाला। इसकी यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस होगी। अगर यहाँ से यहाँ तक आर थी, यहाँ तक इसकी रेडियस are है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे ये पूरा हो जाएगा टू आर. ओके, फिर यहाँ पर आपके पास क्या गिवन है, आपके पास रेडियस दी है किसकी, हार्ड स्फेयर की, मतलब एक हार्ड स्फेयर की आपको रेडियस गिवन है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे लिखूंगी given radius of one hard spheres कितनी है बच्चों, तो आप बोलोगे two fermi metre which is two into ten to the power minus fifteen metre. Fermi क्या होता है कन्वर्ट करने के लिए, ten to the power minus fifteen होता है मीटर में, ठीक है। अब यहाँ पर ये कितने स्फेयर दिख रहे हैं, दो स्फेयर दिख रहे हैं, है ना। ये आपके पास क्या है, आर है, तो टू आर कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे two into twice F M which is two into two multiply ten to the power minus fifteen metre which is four into ten to the power minus fifteen metre. यहाँ तक की बात हमको समझ में आ गई अच्छे से, मतलब इन दोनों का जस्ट जब टच कर रहे हैं तो जो उनकी डिस्टेंस है वो इतनी है टू आर, ठीक है। अब आपको निकालना क्या है यहाँ पर, आपको बोला है कि आपको निकालना है height of the potential barrier for a head on collision of two deuterons, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको हाइट लेनी है वो क्या लेनी है, जो कूलम्ब रिपल्शन हो रहा है दो स्फेयर्स के बीच में वो लेना है। तो यहाँ पर मैं लिखूंगी potential barrier between two deuterons is equal to the Coulomb's repulsion, that means K Q1 Q2 upon R square, यही होता है ना, ठीक है। यहाँ पर जो Q है वो आप ले लोगे E, ट्यूटोरियल्स है तो दो E है, सेम है तो सेम आपका हो जाएगा K E स्क्वायर अपॉन, अब आर स्क्वायर रखूं कि टू आर, क्योंकि यहाँ पर जो ये डिस्टेंस है आप इसको डी मान लो, तो डिस्टेंस क्या है यहाँ पर, तो आप कहोगे डिस्टेंस है हमारी यहाँ पर टू आर, तो यहाँ पर हो जाएगा इस टू आर की जो वैल्यू है इसका स्क्वायर। बात आई समझ में? यहाँ पर मैंने इसको डी कर दिया, कंफ्यूजन क्रिएट ना हो डिस्टेंस और रेडियस के बीच में, ठीक है, ओके। अब के की वैल्यू तो बहुत अच्छे से जानते हैं, बिल्कुल nine into ten to the power nine multiply कितना होगा, ई है तो one point six into ten to the power minus nineteen का स्क्वायर अपॉन में क्या आ जाएगा टू आर का पूरे का square, that means four into ten to the power minus fifteen का स्क्वायर। यहाँ तक भी बात हो गई क्लियर। अब आपने क्या कहा, इसको सॉल्व करा।
सब चीज़ें करोगे, स्क्वायर कर लोगे, फिर कैंसिल आउट करोगे, तो आपकी जो वैल्यू मिलने वाली है इस पोटेंशियल बैरियर की वो मिलेगी 5.76 into ten to power minus fourteen joule. ठीक है मैम, अब अगर यहाँ पर आंसर अगर आपने जूल में छोड़ दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, चाहो तो इसको आप कन्वर्ट भी कर सकते हो, किस में आप कन्वर्ट कर सकते हो इसको, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे लिख दो, इसको मैं यू मान लेती हूँ, तो ये आपका यू हो गया, you in electron volt में निकालोगे तो हम क्या करेंगे, जूल से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट कर रहे हैं, that means divide करेंगे, वो हो जाएगा 5.76 into ten to the power minus fourteen upon one point six into ten to the power minus nineteen. और आप जब देखोगे तो इसका आंसर आपको मिलेगा 360 किलो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो वोल्ट। ठीक है, तो चाहे तो आप आंसर अपना जूल में छोड़ दो, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाल लो, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिर्फ इतना यहाँ पर पता होना चाहिए ये लाइन वाली कि जो पोटेंशियल बैरियर आप निकालोगे that is equal to the Coulomb repulsion between the two. ठीक है, यहाँ तक बात हो गई, और ये टू are की वैल्यू भी पता होनी चाहिए। अब I think ये क्वेश्चन पूरा सॉल्व हो गया। इस क्वेश्चन की डिमांड थी पोटेंशियल बैरियर निकालना, हमने वो निकाल लिया है। अब देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा 21 क्वेश्चन, जिसमें बोला है कि from the relation R is equal to R naught A की power one upon three, where R naught is a constant and A is the mass number of the nucleus, show that nuclear matter density is nearly constant और you can say it is independent of A. ठीक, अब यहाँ पर आपको रिलेशन कौन सा यूज करना है, ये this one R is equal to R naught A की पावर वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो मैं लिखूंगी यहाँ पर गिवन में यही लिख देती हूँ, are not ए की power one upon three, where R naught is the constant, A is the mass number. ठीक है, ये सब चीजें आप लिख दोगे। फिर यहाँ पर आपको जो बोला है, किसकी बात हो रही है यहाँ पर, दूसरा वर्ड कौन सा है, न्यूक्लियर मैटर डेंसिटी। अगर यहाँ पर इसके बारे में बात हुई है, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक वर्ड दिख रहा है जिसके बारे में तो आप जानते ही हो, कौन सा वो वर्ड है, तो आप कहोगे ये मैम ये डेंसिटी है। डेंसिटी हम जानते हैं that is mass upon volume, यही होता है ना। अब यहाँ पर बात किसकी हो रही है, न्यूक्लियर मैटर डेंसिटी की। That means यहाँ पर जो आपका मास होगा वो भी न्यूक्लियस का होगा एंड जो वॉल्यूम होगा वो भी न्यूक्लियस का होगा, यही होगा ना। ठीक है, तो ये हो जाएगा mass of nucleus and <clears throat> volume of nucleus. यहां तक की बात भी आ गई समझ में। अब अगर मास ऑफ न्यूक्लियस की बात करें तो यहाँ पर ये मास ऑफ न्यूक्लियस क्या होता है, तो आप कहोगे मैम ये होता है हमारा मास नंबर, और यहाँ पर यू क्या है, आपका एक एटॉमिक यूनिट आप लिखते हो, यू से डिफाइन करते हो, आपने वही लिख दिया है। वॉल्यूम न्यूक्लियस किस से शेप में होता है, तो आप कहोगे मैम ये तो होता है हमारा स्फेयर के शेप में। जब हमारा न्यूक्लियस स्फेयर के शेप में है तो यहाँ पर हम वॉल्यूम भी क्या लेंगे, स्फेयर वाला ही लेंगे। स्फेयर का वॉल्यूम क्या होता है, तो आप कहोगे मैम वो होता है, हमने पढ़ा है four upon three pi R cube, यही होता है, ठीक है। तो A U upon four upon three pi R cube, यहाँ तक भी बात आ गई समझ में। अब यहाँ पर जैसे ही मैंने आर देखा तो मुझे अपना ये जो रिलेशन मुझे गिवन है वो रिलेशन स्ट्राइक हुआ। तो मैं यहाँ पर इस आर की जगह पर क्या रखूंगी, ये are not a की पावर वन अपॉन थ्री रख देते हैं, रख दो, तो ये हो जाएगा A U upon four upon three pi R naught A one upon three की क्या है आपका होल क्यूब। यहाँ तक भी हो गया। इसको मैं अगर और सिंप्लीफाई करूं तो ये हो जाएगा A U upon four upon three pi R naught cube और ए, ए वन अपॉन थ्री का मल्टीप्लाई थ्री से करोगे, थ्री से थ्री हो जाएगा कैंसिल, तो ए बचेगा। ये ए से ए हो गया हमारा कैंसिल आउट। अब आपके पास क्या बचा, U upon four upon three pi R naught cube, ये बचा। जैसे ही मैंने इसको देखा और मुझे ये पता है कि ये जो मेरा निकला है ये क्या है, ये मेरा है न्यूक्लियर मैटर डेंसिटी है मेरी। और जैसे इसको देखने से इस जो क्वेश्चन की डिमांड थी कि क्या शो करना है कि ये जो डेंसिटी है that is nearly a constant, और यहाँ पर ब्रैकेट में भी लिखा that is independent of A, तो यहाँ पर कहीं पर भी आपको यहाँ पर ए दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो आप कह दोगे hence nuclear matter density is nearly constant, that is independent of A। ठीक है, ए भी नहीं है, कांस्टेंट है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में जो हमें प्रूव करना था वो हमने कर दिया। करने के बाद इसको करते हैं लॉक और देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा 22 क्वेश्चन, जिसमें बोला है for the beta plus that is positron emission from a nucleus there is another competing process known as electron capture.
Electron from the inner orbit, say the K shell is captured by the nucleus and the neutrino is emitted. आपको ये जो इक्वेशन दी है electron plus plus A X Z gives A Z minus one Y plus neutrino particle, this is the equation for electron capture. Okay, फिर यहाँ पर बोला है कि आपको यहाँ पर शो करना है कि if beta plus emission is energetically allowed, electron capture is necessarily allowed but not vice versa. इसका वाइस वर्सा पॉसिबल नहीं है, यही आपको शो करना है। तो यहाँ पर एक आपको जो एमिशन है वो दिया गया, एमिशन तो नहीं है, कैप्चर जो है इलेक्ट्रॉन का उसकी इक्वेशन दी गई है। दूसरी यहाँ पर बात की गई है बीटा प्लस एमिशन की, जिसकी इक्वेशन होती है, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगी बीटा प्लस एमिशन, जिसमें एक्स जेड ए क्या देता है, यहाँ पे जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं वो एक नंबर से रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक है, और ये हो जाएगा mass number as it is रहता है, साथ में इसके आपका एमिट होता है एक इलेक्ट्रॉन और एक न्यूट्रिनो पार्टिकल, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं यहाँ पर मान लेती हूँ कि जो मेरा बीटा प्लस एमिशन है, यहाँ से जो मेरी, अ, एनर्जी निकली होगी, एमिट हुई होगी, उसको मैं मान लेती हूँ क्यू वन। और फॉर this case जहाँ पर मेरा इलेक्ट्रॉन का कैप्चर हो रहा है वहाँ पर जो एनर्जी हुई होगी वो मैं मान लेती हूँ क्यू टू, ठीक है। यहाँ तक बात आई समझ, क्योंकि यहाँ पर एनर्जी क्यों मानना पड़ रहा है, क्योंकि अपन को प्रूफ क्या करना है कि अगर बीटा प्लस जो एनर्जेटिकली अलाउड है तो ये, ये भी होता है, लेकिन इसका वाइस वर्सा पॉसिबल नहीं है, तो एनर्जी की बात तो करनी ही पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने मान ली क्यू टू, यहाँ पर मैंने मान ली क्यू वन। अब बात करते हैं सिर्फ अपन, अ, delta M for beta plus emission. तो मैं यहाँ पे लिखूंगी डेल्टा एम किसका ले रहे हैं अभी, बीटा प्लस का ले रहे हैं। तो आप देखोगे क्या होगा, mass of A X Z, और इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, जितने हमारे नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं, तो ये हो जाएगा माइनस जेड एम ई, ठीक। फिर आपको क्या करना है, माइनस जो आपका रिएक्ट प्रोडक्ट आया है उसका माइनस करोगे, तो ये हो जाएगा mass of A Y Z minus one minus Z minus one mass of electron plus mass of electron. इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, M A X Z minus Z M E minus mass of A Y Z minus one plus Z M E, ये माइनस माइनस होगा प्लस, दैट मीन्स ये क्या हो जाएगा यहाँ से minus M E minus M E.
ठीक है, यहाँ से आप देखोगे ये हो गया हमारा कैंसिल, आपके पास क्या बचा अब, M A X Z minus M A Y Z minus one minus two M E is the equation for delta M. कौन सा वाला है ये, बीटा प्लस वाला है। ठीक है, यहाँ तक बात आ गई समझ में। अब मैं इसकी अगर Q की बात करूँ तो Q क्या होता है मेरा, तो आप कहोगे Q होता है डेल्टा एम सी स्क्वायर। अब डेल्टा एम तो मेरे पास ऑलरेडी है, तो मेरा Q क्या हो जाएगा, डेल्टा एम की वैल्यू रखूंगी तो ये मेरी क्या हो जाएगी, इक्वेशन वन हो जाएगी। यहाँ पर मैंने अभी U, M E V ये सब चीज़ें नहीं लिखी हैं, आप चाहो तो यहाँ पर एम ई वी लिख देना। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा ये आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर ये आपका आएगा यू में, जिसको आप कन्वर्ट करोगे तब आपको मिलता है इसमें, ठीक है, एम ई वी में। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मेरा सिर्फ क्या आप मेरा मकसद है यहाँ पर कि मुझे ये Q1 पता चल गया है, Q2 मुझे मालूम पड़ जाए, फिर मुझे ये देखना है कि अगर ये एनर्जेटिकली इस तरीके से पॉसिबल है तो इसका वाइस वर्सा क्यों पॉसिबल नहीं है, ये बताना है। ठीक है, तो आप चाहो तो यहाँ पर ये मेंशन करो, और नहीं अगर कर रहे हो तो बहुत ही देख कर कि अगर ये यू में है तो one U is equal to nine thirty one point five, तो यहाँ पर जो ये सी स्क्वायर होगा वो आपका कटेगा और मल्टीप्लाई में रहेगा नाइन थर्टी वन पॉइंट फाइव वाला पोर्शन। ठीक है, तो ये मेरा क्या आ गया है, क्यू वन निकल आया। इसी तरीके से मैं अपना क्यू टू निकाल लेते हैं। तो अब बात करेंगे किसकी, हम डेल्टा एम हम निकालेंगे अपना इलेक्ट्रॉन कैप्चर के लिए। इलेक्ट्रॉन कैप्चर के लिए अगर आप डेल्टा एम देखते हो तो पहले यहाँ पर जो रिएक्टेंट है यहाँ पर भी दो है और प्रोडक्ट जो आया है उसमें भी दो है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे पहले आएगा आपका mass of electron plus mass of A X Z और माइनस कितने करने पड़ेंगे, जेड एम ई। ठीक है, फिर यहाँ पर साइन लगेगा माइनस का, माइनस क्या होता है, प्रोडक्ट का। प्रोडक्ट में क्या है, mass of Y A Z minus one, कितने इलेक्ट्रॉन माइनस करने पड़ेंगे, minus Z minus one M E. ठीक है, इसको आप सॉल्व करोगे तो क्या होगा, mass of electron plus mass of A Z X minus Z M E minus mass of A Y Z minus one यहाँ पर ये नेगेटिव, ये minus Z M E that will become positive Z M E, और फिर क्या हो जाएगा, ये आएगा आपका प्लस एम ई और ये हो जाएगा minus M E negative sign के कारण ये माइनस ये प्लस, ये प्लस ये माइनस कैंसिल आउट हो गए। उसी तरीके से ये जेड एम ई और ये Z M E cancel out हो गए। तो यहाँ पर आपके पास बचा mass of A X Z minus mass of A Y Z minus one. तो ये किसका आपका डेल्टा एम निकला है, ये आपका निकला है delta M for electron capture, ठीक है। जैसे ही मुझे मेरा डेल्टा एम दिख जाता है मुझे अंदर से फीलिंग आने लगती है कि अब तो मेरा क्यू मतलब निकल गया। तो यहाँ पर मैंने लिया है क्यू टू, तो क्यू टू क्या होगा, डेल्टा एम सी स्क्वायर, जिसको आप डायरेक्ट लिख सकते हो mass minus A Z minus one Y और सी स्क्वायर लिख दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मैंने कर दिया है। अब यहाँ पर जैसे ही मैं देख रही हूँ तो मुझे क्या दिख रहा है कि इस Q1 में अगर मैं इस जगह पर देखूँ तो इतना पोर्शन मेरा क्या है ये, तो आप कहोगे मैम ये तो मुझे यहाँ से ये लग रहा है कि ये है मेरा Q2, ठीक है, तो ये मैं Q2 लिख दूंगी यहाँ पर। अब Q2 मेरा क्या है उसको भी गौर करना, Q2 मेरा ये मास वाली वैल्यू तो है ही, लेकिन मल्टीप्लाई में C स्क्वायर भी है, मतलब यहाँ पर जो मल्टीप्लाई में C स्क्वायर, अगर इसको मैं दोनों जगह मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये क्या हो जाएगा, Q1 आपका आ जाएगा Q2 minus two M E C square. आएगा कि नहीं? बिल्कुल आएगा। इसका क्या किया, सी स्क्वायर को आपने एक यहाँ लिख दिया, फिर minus two M E C लिख दिया, वो देखा तो वो देखा वो Q2 है, तो मेरी ये वाली इक्वेशन मुझे मिल गई, relation between the Q1 and Q2, relation between the energy जो है आपकी बीटा एमिशन के लिए एंड इलेक्ट्रॉन कैप्चर के लिए, वो आपको दिख गया। तो मेरी इक्वेशन क्या बन गई है, Q1 is equal to Q2 minus two M E C square. जैसे मैंने इसको देखा तो मैं यहाँ से ये बोल सकती हूँ, अगर Q1 की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है तो यहाँ से मैं बोल सकती हूँ Q2 की वैल्यू भी ग्रेटर देन ज़ीरो होगी, तभी तो ये पॉजिटिव आएगा, नहीं तो नहीं आएगा Q1 पॉजिटिव, है ना। और अगर मैं ये बोलूँ, इसका अगर वाइस वर्सा बोलूँ कि if Q2 is greater than zero, that doesn't implies that Q1 is greater than zero. Why? कि अगर Q2 मान लो आपका ग्रेटर देन ज़ीरो है तो मान लो हंड्रेड है और इसकी वैल्यू आ गई टू हंड्रेड, तो तब भी नेगेटिव हो सकता है। तो दैट डजंट इम्प्लाइज कि Q1 भी ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। दैट मीन्स यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो बीटा प्लस जो एमिशन है वो क्या है, एनर्जेटिकली अलाउड है।
अगर अलाउड है मतलब Q1 greater than 0 है, दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन कैप्चर जो है वो भी क्या हो जाएगा, इज नेसेसरली अलाउड। बट इसका अगर वाइस वर्सा देखें वो पॉसिबल नहीं है, बट नॉट वाइस वर्सा। जो इसका मेन टारगेट था उसको हमने समझ लिया कैसे, by knowing the relation between the Q1 which is the beta plus emission की energy and Q2 is the energy for electron capture. तो वहाँ से जैसे हमें इक्वेशन मिली हमने ये देख लिया कि Q1 ग्रेटर Q1 की वैल्यू अगर पॉजिटिव है तो Q2 भी हमारा बड़ा ही होगा, तभी पॉजिटिव आई होगी, ठीक है। अगर लेकिन Q2 अगर पॉजिटिव है तो उससे हम ये नहीं कह सकते कि Q1 भी हमारा पॉजिटिव ही आएगा, बड़ा आएगा, ग्रेटर देन आएगा ज़ीरो से, है ना। तो हमने यहाँ पर इस चीज़ को हमने प्रूफ कर दिया। जैसे ही प्रूफ होता है चलते हैं और देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारी, हमारा ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन। ट्वेंटी थर्ड में क्या बोला है कि in a periodic table the average atomic mass of magnesium is given as 24.312 U. The average value is based on their relative na-, natural abundance on Earth. The three isotopes and their masses, 2412 Mg का mass 23.98504 U and 2512 magnesium का 24.98584 U and 2612 का 25.98259 U. The natural abundance आपको given है 24 magnesium का is the 78.99% by mass. Calculate the abundance of the other two isotope. ठीक है, अदर टू आइसोटोप का पूछ, पूछा है ना, तो पहले अगर आप गिवन पोर्शन को देखोगे, जैसा कि हम लिखते हैं हमेशा हमारा गिवन पोर्शन, तो वहां पर पहले मेंशन करोगे average atomic mass of magnesium is given to you which is 24.312 U. फिर इसके बाद आपके पास दिया है abundance of 2412 magnesium is 78.99% by mass. और फिर बाकी जितनी भी मास की वैल्यू गिवन है वो मैं यहाँ पर नहीं लिख रही हूँ क्योंकि मैं इसको अंडरलाइन कर देती हूँ जिससे आपको क्लियरली क्लियर हो जाए, ठीक है। अब जो इसके अदर टू आइसोटोप्स हैं उनका हम मान लेते हैं let, let the abundance of 25 magnesium 12 be X, एक्स परसेंट मान लिया, and abundances of 2612 magnesium B क्या हो जाएगा, देखो एक आपके पास है 78.9%, एक है एक्स, तो आप जो बचा हुआ है 26 का वो क्या हो जाएगा, 100 में से आप इतना माइनस करोगे, that is 100 minus 100 minus 78.99 minus x percent. इसको आप देखोगे तो ये आएगा आपका कुछ 21.01 माइनस एक्स परसेंट। यहाँ तक की बात हमने इसको मैं समझा दी आपको। अब आपको कैलकुलेट तो इनके एबंडेंस ही करने हैं, मतलब क्या कैलकुलेट करना है, इस एक्स की वैल्यू आपको यहाँ पर फाइंड करनी है। अब हमने इस चैप्टर के अंदर एक डायरेक्ट फॉर्मूला पढ़ा हुआ है एबंडेंस और मास के बीच में, तो वो यहाँ पर लिख-, लिखने की तो ज़रूरत नहीं है, आपने पढ़ा होगा ना M one N one plus M two N two and so on upon. तो यहाँ पर मैं अब लिखने वाली हूँ average atomic mass of magnesium is equal to the, तो पहला क्या है आपका 2412 मैग्नीशियम, इसका मास कितना है, तो आप कहोगे ये है 23.98504, मल्टीप्लाई में क्या आएगा, कितना इसका अबंडेंस है, तो आप कहोगे 78.99 प्लस कितना हो जाएगा, अब आपके पास है 2512 मैग्नीशियम, तो उसका मास है आपका 24.98584 मल्टीप्लाई इसका अबंडेंस आपने अज्यूम कितना किया है एक्स, तो वो यहाँ पर एक्स हो गया, प्लस कितना हो जाएगा mass of 2612 magnesium which is 25.98259 multiply कितना हो जाएगा 21.01 माइनस एक्स, ये हो गया। अपॉन में क्या आएगा, टोटल जो एबंडेंस है, टोटल एबंडेंस कितना है, तो आप कहोगे टोटल हमने लिया है यहाँ पर 100, तो 100 हो जाएगा। ठीक है, अब average atomic mass of magnesium is given to you that is 24.312, तो ये हो जाएगा 24.312 इज इक्वल टू द, इसको आप सॉल्व करोगे क्या मिलने वाला है, तो क्या किया हमने अभी यहाँ पर, आप देखोगे जैसे ही मैंने अपना एवरेज एटॉमिक मास लिखोगे तो फिर यहाँ पर जो अपॉन में 100 था वो मैंने उसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, तो 100 मल्टीप्लाई 24.312, और अब इसको सॉल्व कर लोगे इस ऊपर की इक्वेशन को, तो ये आपका आएगा 2440.46 माइनस 0.9675 एक्स। और फिर मैं इस ये एक्स की वैल्यू को मैं यहाँ पर ले गई, इस वैल्यू को यहाँ पर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा 0.99675 x is equal to 2440.46 minus, क्योंकि मैंने यहाँ पर 100 का मल्टीप्लाई कर दिया है एवरेज के मास में, तो ये हो जाएगा two forty three 2431.2। इसको और सॉल्व करोगे तो ये आपका कुछ होगा माइनस करने पर 9.26। जैसे ही मुझे माइनस करके ये वैल्यू मिली तो मैं यहाँ से एक्स बोलूँगी 9.26 अपॉन 0.99675। इसको आप जब डिवाइड करोगे तो आपको एक्स की वैल्यू मिलेगी 9.29%। कितनी मिल गई एक्स की वैल्यू? 9.29%। जैसे ही मैंने एक्स की वैल्यू मुझे मिलती है तो मैं बोलूँगी the abundance of 2512 magnesium is 9.29% and the abundance of 2612 magnesium is, तो वो कितना हो जाएगा 21.01 माइनस 9.29% माइनस करेंगे, कितना आंसर मिल रहा है 11.71%। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन में डिमांड क्या थी, एबंडेंस निकालने थे आपको मैग्नीशियम के अदर टू आइसोटोप्स के, तो वो आपने निकाल लिया। फर्स्ट आइसोटोप का आपने निकाला 9.29% एंड अदर आइसोटोप का आपने निकाल लिया 11.71%। और पहले का तो आपको गिवन ही था, तीन आइसोटोप गिवन थे मैग्नीशियम के, कैलकुलेट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, आपने सॉल्व कर लिया। सिर्फ यहाँ पर तो डायरेक्ट फॉर्मूला था जो आपकी एनसीईआरटी में ऑलरेडी मेंशन है, तो आपने अगर पढ़ा है तो आपको पता होगा कि ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था। मेन पार्ट था यहाँ पर सिर्फ कैलकुलेशन, जहाँ पर मिस्टेक होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, लेकिन अगर आप उसको भी ध्यान से करोगे तो ये मिस्टेक नहीं होंगे और आंसर आपको मिल जाएगा। चलो देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन, जिसमें बोला है the neutron separation energy is defined as the energy required to remove a neutron from the nucleus. अगर मुझे न्यूक्लियस से मुझे अगर न्यूट्रॉन निकालना है तो उस जो मेरी एनर्जी लग रही है उसको हम क्या बोलेंगे, न्यूट्रॉन सेपरेशन एनर्जी। यहाँ पर आपको न्यूट्रॉन सेपरेशन एनर्जी ही कैलकुलेट करनी है of the nuclei 4120 calcium and 27 aluminium thirty, 13। और आपको पास यहाँ पर मासेस गिवन है डेटा के अंदर, ठीक है। तो पहले अपन पहला न्यूक्लियाई लेते हैं जो आपको दिख रहा है 41 कैल्शियम 20, ठीक। इसमें से अगर मुझे अपना न्यूट्रॉन निकालना है तो क्या होगा, न्यूट्रॉन निकलेगा तो जो मेरा मास नंबर है वहां से एक रिड्यूस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 40 कैल्शियम 20, साथ में इसके क्या निकलेगा तो आप बोलोगे 0 एंड 1, मतलब न्यूट्रॉन निकल गया और साथ में कुछ एनर्जी भी निकली होगी, ठीक है। अब मैंने इसको देखा तो मैंने यहाँ पर ये समझा कि मुझे क्या कैलकुलेट करना है यहाँ पर न्यूट्रॉन सेपरेशन एनर्जी, और उसके लिए मुझे ये क्यू की वैल्यू पता होनी बहुत ज़रूरी है। क्यू क्या होता है मेरा बेसिकली, तो आप कहोगे इतनी देर से पढ़ पढ़ के अब तो मुझे पता चल गया, मुझसे कोई नींद में भी पूछेगा ना मैं बता दूंगा डेल्टा एम सी स्क्वायर, बिल्कुल ठीक है। तो पहले मैंने यहाँ पे अगर डेल्टा एम की बात करें तो डेल्टा एम क्या होगा, रिएक्टेंट के मा न्यूक्लियाई के मासेस माइनस प्रोडक्ट के न्यूक्लियाई के मासेस, ठीक है। तो कर देते हैं मास ऑफ 41 कैल्शियम 20 माइनस, अब मैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के माइन इलेक्ट्रॉन के जो मासेस को माइनस करते हैं जिससे हमें न्यूक्लियाई का मास मिलता है, वो मैं यहाँ पर माइनस आप सोच लो कर लिया है। क्यों? क्योंकि 20 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, 20 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, दोनों ही क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो इसलिए मैं उसको एकदम लेंदी में नहीं लिख रही हूँ, आपको पता है कि वो करना होता है, ठीक है। फिर यहाँ पर माइनस क्या होगा, 40 कैल्शियम 20 का mass plus mass of neutron, और इलेक्ट्रॉन के मासेस हमने क्योंकि सेम थे तो वो ऑलरेडी कैंसिल आउट हो जाएंगे। ओके, जैसे ही मेरे को ये देखा फिर मुझे एकदम से रिकॉल हुआ कि मेरे पास तो डेटा गिवन है, बिल्कुल 41 20 कैल्शियम का भी मास गिवन है, 40 20 का भी, और मास ऑफ न्यूट्रॉन भी गिवन है। कहाँ पर गिवन है? जब आपने पहला वाला जब टेबल देखी थी ना, वहाँ पर मास ऑफ न्यूट्रॉन भी गिवन था, जिसकी वैल्यू थी 1.008665 यू, ठीक। सारी वैल्यूज को रखते हैं तो 41 कैल्शियम 20 की है 40.962278। सारे डिजिट्स को बहुत ही देखकर रखना, गलती ना हो। Minus 39.962591 plus 1.008665। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपका जो डेल्टा एम है वो आएगा नेगेटिव 0.008978 यू। अब मुझे मेरा डेल्टा एम मिला है अभी यू के फॉर्मेट में, इसको मैं कन्वर्ट कर लेती हूँ minus zero point zero zero eight nine seven eight multiply nine thirty one point five M E V upon C square. जैसे मुझे ये डेल्टा एम इस, इस वाले फॉर्मेट में मिला, मेरा क्यू हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लो इसका तो वो होगा नेगेटिव 8.362 एम ई वी। ये मेरा क्या निकला है, क्यू की वैल्यू निकल गई है नेगेटिव में। मुझे यहाँ पर कैलकुलेट क्या करना है, न्यूट्रॉन की सेपरेशन एनर्जी जो हो जाएगी पॉजिटिव दिस वैल्यू 8.362 एम ई वी। इतनी उसको क्या करना पड़ेगा, इसको इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी जिससे वो उस न्यूक्लियाई से उस न्यूट्रॉन को खींच लेगा। तो ये आपकी क्यू आई सेपरेशन एनर्जी हो गई दिस वन। तो ये वाला किसका केस हुआ, ये पहले न्यूक्लियाई का केस हुआ। अब हम देखेंगे इसका जो दूसरा न्यूक्लियाई है जिसमें एल्यूमिनियम की बात की है उसको भी देख लेते हैं। तो बच्चों दूसरा न्यूक्लियाई आपको जो दिया है वो है आपका 27 एल्यूमिनियम 30। इससे आपको क्या करना है, न्यूट्रॉन को अलग करना है। इसका मतलब इसके मास नंबर से एक नंबर होगा रिड्यूस, तो एल्यूमिनियम 13 प्लस क्या साथ में आ गया है, एक न्यूट्रॉन प्लस क्यू। ठीक, पहले वही जो फर्स्ट में किया डेल्टा एम निकालेंगे, तो डेल्टा एम हो जाएगा मास ऑफ 27 एल्यूमिनियम 13। यहाँ पर भी मैं मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है उनको शो नहीं कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पर भी 13 है, यहाँ पर भी 13 है, दोनों हो जाएंगे कैंसिल। माइनस 26 एल्यूमिनियम 13 का mass plus mass of neutron, सारी वैल्यूज को आप यहाँ पे रखोगे क्योंकि आपके पास गिवन है, वो रहा ये। तो 27 एल्यूमिनियम 13 की है 26.8, 26.981541 माइनस ब्रैकेट में 26 13 एल्यूमिनियम की है 25.986895 प्लस 1.008665। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपको मिलेगा 0.014019 यू। जैसे ही मुझे डेल्टा एम मेरा यू में दिखा, मुझे दिमाग में आया कि मैं इसको कन्वर्ट कर लूँगी फिर से जैसा पहले में किया था। यहाँ पर भी जो ये मेरा डेल्टा एम आएगा वो नेगेटिव में आएगा, मतलब ये भी नेगेटिव में रहेगा। यहाँ से मेरी क्यू की वैल्यू हो जाएगी 13.051 नेगेटिव में एम ई वी। जैसे ही मुझे मेरी क्यू की वैल्यू दिखी, मतलब इतनी एनर्जी यहाँ से एमिट हो रही है, तो मैं यहाँ पर बोल दूंगी जो न्यूट्रॉन की सेपरेशन एनर्जी है वो आपको रिक्वायर्ड होगी पॉजिटिव और this one that is positive 13.051 M E V. तो यहाँ पर भी आपका क्या निकल आया, आपका न्यूट्रॉन सेपरेशन एनर्जी आपने इस न्यूक्लियाई के लिए भी कैलकुलेट कर लिया, कोई दिक्कत नहीं आई, ठीक है, बहुत ही सिंपल था। सिर्फ ये और ये आपको बताना है, जैसे ही आपकी क्यू मिलेगी आप न्यूट्रॉन सेपरेशन एनर्जी तो बता ही दोगे। अब देखते हैं इसका अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है a source contain contains two phosphorus radionuclides 3215 phosphorus, जिसका आपके पास हाफ लाइफ गिवन है which is 14.3 days and 3315 phosphorus, जिसका भी टी, टी हाफ आपको गिवन है 25.3। Initially 10% of the decay जो है वो आपका हो रहा है 33 फॉस्फोरस 15 से, और आपको पूछा गया है कि how long one must wait until 90% to do so. ठीक, तो गिवन है आपके पास।
32 phosphorus 15 का half half life time that is 14.3 days. And फिर आपके पास गिवन है 33 फॉस्फोरस 15 का T half which is 25.3 days. Okay, आपके पास इनिशियली बोला है कि इनिशियली जो डिके हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है, 10% डिके। 10% डिके जो है वो हो रहा है फ्रॉम 33 फॉस्फोरस 15 that and 90% फिर कौन कर रहा होगा, 90% कर रहा होगा 32 फॉस्फोरस 15। ठीक है, और आपको पूछा क्या गया है, आपको फाइंड क्या करना है यहाँ पर कि 90% डिके ऑफ, कि 90% decay from 33 phosphorus 15 and 10% कहाँ से हो, 32 फॉस्फोरस 15 से हो। ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। अब जैसे ही आपने क्या देखा, आपने देखा कि इस इनिशियली की अगर बात करें तो इनिशियली जो 10% डिके वो 33 फॉस्फोरस 15 कर रहा है और 90% वो कर रहा है, तो हम यहाँ पर अज्यूम कर सकते हैं let initial amount of 33 phosphorus 15 is N, तो 32 फॉस्फोरस 15 का क्या हो जाएगा, 90% है तो 9n हो जाएगा। एंड फाइनल में अगर बात करें तो फाइनली बात करें तो क्या होगा, अमाउंट ऑफ 33 15 फॉस्फोरस हो जाएगा 9n dash and 32 phosphorus 15 हो जाएगा एन डैश। यही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने यहाँ पर इनिशियली एंड फाइनली के लिए जो अमाउंट ऑफ डिके है उसको हमने अज्यूम कर लिया है। ठीक, अब अगर इन दोनों के रिलेशन की बात करें तो यहाँ पर अगर एक्टिविटी रेट देखोगे तो क्या हो जाएगी, फर्स्ट इनिशियली की बात करें तो अब जैसे ही माने मैंने यहाँ पर initial and final amount both the nuclides के लिए मैंने अज्यूम कर लिया, तो मैं सिर्फ अगर अभी 32 फॉस्फोरस 15 न्यूक्लियाइड की बात करूं तो क्या देखूंगी मैं कि इसका जो फाइनल है N dash upon nine N is equal to क्या होगा, क्योंकि हम यहाँ पे एक्टिविटी रेट की बात कर रहे हैं ना, तो एक्टिविटी रेट यहाँ पर क्या हो जाएगी इसके लिए N dash upon nine N which is equal to half T upon T half of 32 phosphorus 15। ठीक है, यहां से आपको ये देखने को मिलेगा N dash is equal to nine N half T upon T half. अब इस टी हाफ की वैल्यू भी आपको गिवन है, तो इसको आप लिखोगे N dash is equal to nine N half T upon, और टी हाफ की वैल्यू कितनी गिवन है आपको 32 फॉस्फोरस 15 के लिए, तो आप कहोगे वो है मैम 14.3। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से मैं इसको ये भी लिख सकती हूँ N dash is equal to nine N half T upon 14.3, इसको मैंने दे दिया इक्वेशन 1। अब सिमिलरली फॉर किसके लिए आप देखोगे, अब दूसरे न्यूक्लियाइड जिसका है 33 फॉस्फोरस 15 के लिए, तो वहां पर है final amount nine N dash upon initial amount is equal to half T upon T half, और यहाँ पर अपन वैल्यूज रखेंगे तो nine N dash is equal to N half T upon, और टी हाफ इसका कितना गिवन है 25.3। ये हो गई आपकी इक्वेशन 2। दिख गया आपको इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2, बिल्कुल दिख गए। अब इसका क्या करोगे, अब हम क्या करेंगे, ये जो दो इक्वेशन आई है एन डैश और नाइन एन डैश, एक आपका जो लेफ्ट हैंड साइड है वो दोनों ही एन डैश के फॉर्मेट में है, फर्स्ट में और सेकंड में, और जो राइट हैंड साइड है वो दोनों ही एन के फॉर्मेट में है। तो इन दोनों इक्वेशंस को अब हम डिवाइड कर देते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पर dividing equation first by second. First में आपको है N dash upon left hand side में हो जाएगा nine N dash is equal to nine N half T divided by 14.3 upon N half T divided by 25.3। ठीक, ये एन डैश से ये एन डैश गया, ये एन से ये एन गया, आपके पास क्या बचेगा, तो आप कहोगे बच रहा है वन अपॉन एट्टी वन। ये एट्टी वन कहाँ से आया, ये नाइन को भी इधर ले जाओ, कितना हो जाएगा one upon eighty one equal to half T upon fourteen point three upon half T upon twenty five point three. ठीक है, अब जैसे ही मुझे ये मिला तो मैंने यहाँ पर इसको देख के ये कह सकती हूँ, इस हाफ को मैं लिख सकती हूँ टू की power minus T upon fourteen point three और इसको लिख सकती हूँ टू की power minus T upon twenty five point three. इसको अगर मैं और सॉल्व करूंगी तो ये हो जाएगा one upon eighty one is equal to two की power T upon twenty five point three minus T upon fourteen point three. ठीक है, यहाँ तक भी हो गई बात क्लियर। अब इसको मैं अगर और लिखूं तो क्या हो जाएगा, तो आप कहोगे मैम ये हो जाएगा। अब मैं क्या करूंगी यहाँ पर, तो आप कहोगे मैम अब यहाँ पर आप क्या करो, यहाँ पर हम ले लेते हैं लॉग, तो मैं लिखूंगी taking log on both the sides. जैसे ही मैं लूंगी तो ये क्या हो जाएगा, log 1 minus log 81 is equal to T upon 25.3 minus T upon 14.3 और ये हो जाएगा log 2। अब जब इसको आप और सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आप एलसीएम ले लोगे, इसको और सॉल्व करने के बाद जो आपको मिलने वाला है यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो ये 9 का स्क्वायर हो जाएगा, है ना, तो फिर वो हो जाएगा 2 लॉग 9 होगा ना, ठीक है। तो इसको आप पूरा सॉल्व करोगे, यहाँ से आपको जो टी की वैल्यू है वो मिलने वाली है 208.5 डेज, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास जो हाफ लाइफ टाइम भी था वो भी आपका डेज में ही था, तो हमने यहाँ पर टी भी बता दिया 208.5, दैट मीन्स इसको कितना टाइम लगने वाला है, तो आप कहोगे it will take 208.5 days until 90% to 200। ठीक है, आंसर आपको मिल गया है। आपको टाइम ही पूछा था यहाँ पर, आपने टाइम निकाल लिया है। ऑल्दो यहाँ पर थोड़ी कैलकुलेशन ज़्यादा है, यहाँ पर आपको कैलकुलेशन करनी भी पड़ेगी, लेकिन मुझे पता है कि आप सबको ही Maths बहुत अच्छे से आता है। यहाँ पर ये लॉग यहाँ पर सॉल्व करना बहुत लेंदी हो जाता है, तो मैंने ये आपके लिए थोड़ा सा छोड़ दिया है, तो आप इसको सॉल्व करेंगे आपको आंसर इतना मिल जाएगा। बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा क्वेश्चन नंबर 26, जिसमें बोला है कि under certain circumstances a nucleus can decay by emitting a particle more massive than an alpha particle. Consider the following decay processes. पहला आपको यहाँ पे दो इक्वेशन दी है, that is 22388 radium which gives 20982 Pb plus 46 14 6 carbon. फिर आपको दूसरे में रेडॉन एंड हीलियम मिल रहा है, आपको कैलकुलेट करनी है यहाँ पर Q values for these decays और बताना है क्या वो एनर्जेटिकली अलाउड है या नहीं। ठीक, तो इसके लिए हम पहली इक्वेशन के लिए मान लेते हैं जो एनर्जी एमिट हुई है वो Q1 है और दूसरी के लिए हम मान लेते हैं Q2। अब अगर हम सिर्फ पहली की बात करें तो पहली के लिए अगर Q1 निकाला तो पहले क्या निकालना पड़ेगा, डेल्टा एम। डेल्टा एम क्या हो जाएगा इसका, mass of 223 radium 88 minus mass of 209 Pb upon, uh, Pb 82 plus mass of 14 6 carbon. और इसको आप और सिंप्लीफाई कर लोगे तो ये भी नेगेटिव में हो जाएगा, तो ये बन जाएगा mass of 223 radium 88 minus mass of 209 Pb 82 minus mass of 14 C 6। ठीक है, अब आपके पास आप जानते हो आपको दिया गया है, और नहीं तो आपको पता है कि इसका जो मास होता है, अ, रेडियम का वो होता है।
223.01850। जब भी आपके पास क्वेश्चन इस तरीके का होगा वहां पर ये सारी वैल्यूज आपको गिवन जरूर होंगी। माइनस, तो अब आपने क्या किया, आपने मास ऑफ रेडियम यहाँ पर रख दिया which is 223.01850 and what, what is the mass of PB, तो आप कहोगे 208.9817 माइनस कार्बन का मास रख दिया। न्यूक्लियाई मासेस यहाँ पे रखने, हमने यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के मास इसलिए कंसीडर नहीं किए कि ये रहा 88 इलेक्ट्रॉन, ये 82 और 6 हो जाएंगे 88, दोनों हो जाएंगे कैंसिल आउट, इसीलिए। ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करोगे, माइनस करोगे तो वो कैलकुलेट होकर आएगा 0.03419 यू। ये आपका क्या निकल कर आया, डेल्टा एम निकल कर आया, जिसको आप कन्वर्ट कर लोगे किसमें, M E V upon C square में, तो it will become 0.03419 multiply 931.5 M E V upon C square. ठीक है, अब आपको क्या निकालनी है, इसकी वैल्यू की अपन ने क्या कंसीडर की थी एनर्जी इसके लिए, टू क्यू वन। तो क्यू वन क्या होता है, delta M C square which is 0.03419 multiply 931.5 M E V upon C square multiply C square से कट गया ये सी स्क्वायर, और यहाँ पर ये जो वैल्यू आएगी मल्टीप्लाई करने के बाद 31.83 एम ई वी। अब इसको जैसे मैंने क्यू वन देखा फर्स्ट इक्वेशन के लिए कि 31.83 एम ई वी आया, मतलब मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आया है, और ये जो वैल्यू है ये मेरी क्या है, पॉजिटिव है। जैसी मुझे मेरी पॉजिटिव वैल्यू मिली, मैंने यहाँ पर कंक्लूड कर देना है कि ये जो है ये एनर्जेटिकली अलाउड है। पॉजिटिव होगा तो एनर्जेटिकली अलाउड होता है, तो इसको आप लिख दोगे एनर्जेटिकली अलाउड। तो ये आपने किसके लिए कर लिया, इस रेडियम के लिए कर लिया जब आपको पीबी और कार्बन मिल रहा था। अब हम किसके लिए करेंगे, इस सेकेंड इक्वेशन के लिए कर लेते हैं। अब इस सेकेंड इक्वेशन के लिए देखोगे तो डेल्टा एम क्या हो जाएगा, तो आप कहोगे डेल्टा एम होगा mass of 223 radium 88 minus mass of 219 radon 86, और ये दो प्लस होगा तो मैं इसको भी माइनस करके ही लिख दे रही हूँ जैसा कि यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन में किया था, मास ऑफ 4 हीलियम 2। ठीक है, इसका मतलब मैंने क्या किया, मैंने डायरेक्ट ये सेकंड वाली स्टेप लिख दी है डेल्टा एम के लिए। यहाँ पर भी मैं मास ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शो नहीं करूँगी, ये 88 है, यहाँ पर भी 86 और 2 कितने हो जाएंगे 88, दोनों हो जाएंगे कैंसिल आउट। यहाँ पर फिर से आपके पास वैल्यू है रेडियम के मास की विच इज 223।
01850। और रेडॉन का मास होता है आपका, आपका रेडॉन का मास कितना हो गया, minus two one nine point zero zero nine four eight minus four point zero zero two six zero. इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपको मिलेगा 0.00642 यू। अभी भी ये यू में है, इसको हम कन्वर्ट किस में कर लेंगे, M E V upon C square में। तो ये क्या हो जाएगा, 0.00642 multiply nine thirty one point five M E V upon C square. जैसे ही मैंने यहाँ पर इसको कन्वर्ट करा, अब मैं क्या निकालूंगी, इस क्यू टू वैल्यू को कैलकुलेट कर लूंगी, जो कि हो जाएगी Q two is delta M C square which is equal to 0.00642 multiply 931.5 M E V upon C square multiply C square से ये हो गया कैंसिल आउट, और ये वैल्यू आपकी निकल कर आएगी इन दोनों का multiplication which is 5.98 mega electron volt. अब यहाँ पर भी जो Q2 है वो क्या है आपका, पॉजिटिव आया है, इसका मतलब ये भी क्या है हमारा एनर्जेटिकली अलाउड है। तो हमको यही तो शो करना था कि ये दोनों जो है क्या एनर्जेटिकली अलाउड है, डिटरमाइन करना था, तो हमने कंक्लूड कर देंगे yes these two are energetically allowed. बात हो गई क्लियर, किस तरीके से हमें बताना है कि कोई भी इक्वेशन एनर्जेटिकली अलाउड है या नहीं, उसकी क्यू वैल्यू को निकालेंगे, फिर देखेंगे पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। पॉजिटिव बिल्कुल है, नेगेटिव तो तुम तो हो ही नेगेटिव, तुम नहीं हो अलाउड। ठीक है, बात हो गई क्लियर। चलो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन, जिसमें बोला है consider the fission of 238 92 uranium by fast neutrons. In one fission event, no neutrons are emitted and the final end products after the beta decay of the primary fragments are 140 58 cerium and 99 ruthenium 44. Calculate the Q value आपको निकालनी है इस फिजन प्रोसेस के लिए जहां पर आपको एटॉमिक मास गिवन है। ठीक है, तो यहाँ पर बात किसकी हो रही है, यूरेनियम की फिजन प्रोसेस की। अब ये फिजन प्रोसेस में हुआ क्या कि यहाँ पर आपके पास न्यूट्रॉन इसके पास आए वन जीरो एन, अब एक है कितने हैं ये हमको नहीं पता, हम कंसिडर कर रहे हैं कि फास्ट न्यूट्रॉन आया, तो यहाँ पर कुछ कुछ रिएक्शंस हुई जिसमें आपको फाइनल जो रिएक्शन हुई आफ्टर द बीटा डिके, जिस बीटा डिके के बाद जिसमें आपको प्राइमरी फ्रेगमेंट्स मिले वो आपको मिले 140 सीरियम 58 प्लस 99 रुथेनियम 44 और साथ में कुछ इलेक्ट्रॉन भी एमिट हुआ होगा। अब जैसे ही मैंने ये दोनों इक्वेशन को देखा तो मैंने यहाँ पर देखा कि ये दोनों इक्वेशन जो है ना वो मेरी बैलेंस नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं वो है 92 प्लस जीरो यहाँ पर जो भी है, यहाँ पे 92 है, यहाँ पर कितने 58 प्लस 44 कितना हो जाएगा 102। इसको बैलेंस करने के लिए मुझे कितने इलेक्ट्रॉन माइनस करने पड़ेंगे, 102 में से मुझे जब 10 माइनस करूंगी तब मेरा कितना हो जाएगा 92, 92 हो जाएगा। तो यहाँ पर अब जो है ये बैलेंस्ड हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर क्यू वैल्यू निकालनी है, इसका मतलब डेल्टा एम निकालना है। डेल्टा एम क्या होगा, mass of uranium 238 92 minus 92 mass of electron plus mass of neutron, ये न्यूट्रॉन का मास माइनस ब्रैकेट में लगाएंगे 140 सीरियम 58 का mass minus 58 mass of electron plus mass of 99 ruthenium 44 minus 44 mass of electron plus 10 mass of electron. ठीक है, जैसे ही आप देखोगे ना ये माइनस नाइन्टी टू एम ई और यहाँ पर है minus one zero two M E plus ten M E which is minus ninety two, बाहर भी माइनस है, क्या होने वाले हैं ये सारे इलेक्ट्रॉन के मास जो है वो कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब क्या बचेगा आपके पास, mass of 238 uranium 92 plus mass of neutron minus mass of 140 cerium 58 minus mass of 99 ruthenium 44। ठीक है, सारे मासेस को भी यहाँ पे रखोगे, इसका कितना है 238.05079, मास ऑफ न्यूट्रॉन कितना होता है 1.008665 माइनस ये 140 का कितना दिया है 139.90543 माइनस 98.90594। इसको आप सॉल्व करोगे तो ये आपको मिलने वाला है 0.248085 यू। ये मेरा डेल्टा एम किस में मिला है, अभी मुझे यू में मिला है। इसको मैं किस में कन्वर्ट कर लूँगी, अपने M E V upon C square में, तो ये बन जाएगा 0.248085 multiply 931.5 M E V upon C square. जैसे ही मुझे ये दिखा मेरी क्यू वैल्यू निकल आएगी इस फिजन प्रोसेस के लिए, which is equal to delta M C square, ये हो जाएगी 0.248085 multiply 931.5 M E V upon C square multiply C square से ये कैंसिल और ये निकल कर आएगा आपका 213.1 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आप यहाँ पे कंक्लूड कर दोगे hence the Q value for this fission process is 213.1 mega electron volt. यहाँ पर सिर्फ क्या लॉजिक था, एक बैलेंस करने का एक डिफरेंट कंसेप्ट आ गया था, कहाँ से, Chemistry से। तो आप जैसे इसको बैलेंस करोगे आप यहाँ पर डेल्टा एम निकाल लोगे, आपको क्यू वैल्यू तो निकालनी है। I think इतने क्वेश्चंस के बाद तो एकदम आ ही चुकी होगी। अब देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन, जिसमें बोला है consider the deuterium tritium fusion process, जिसमें है two H one plus three H one, it gives four H E two plus neutron. यहाँ पर आपको ए पार्ट में कैलकुलेट करना है एनर्जी जो रिलीज हो रही है यहाँ पे इन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो कैलकुलेट कर लेते हैं, ये तो हम इतनी देर से कैलकुलेट कर रहे हैं, आप भी कैलकुलेट कर लोगे, डेल्टा एम निकाल लो। डेल्टा एम क्या होगा इस केस के लिए, तो आप बोलोगे डेल्टा एम होगा mass of two H one minus mass of electron plus mass of three H one minus mass of electron, फिर यहाँ पर माइनस बड़ा सा bracket which is mass of four helium two minus two mass of electron plus mass of neutron. ठीक है, इसको आप जब सॉल्व करोगे तो आप देखोगे कि ये, ये, ये हो जाएंगे कैंसिल, तो आपके पास बचेगा mass of two H one plus mass of three H one minus mass of four H E two minus mass of neutron. सारी आपको यहाँ पर मासेस यहाँ पर रखेंगे। Mass of two H one आपको गिवन है two point zero one four one zero two plus three point zero one six zero four nine. Mass of helium कितना होता है, पहले भी हमने यूज किया है। जब इसको सॉल्व करोगे सारे मासेस रखे आपने, हीलियम का कितना रखा four point zero zero two six zero three minus mass of neutron कितना होता है one point zero zero eight six six five, जिसको आप सॉल्व करोगे तो डेल्टा एम आपका निकल कर आएगा zero point zero one eight eight U, जिसको आप किस में कन्वर्ट कर लोगे M E V upon C square में। तो क्यू क्या हो जाएगा आपका, क्यू हो जाएगा delta M multiply C square which is zero point zero one eight eight multiply nine thirty one point five M E V upon C square multiply C square, ये हो गई कैंसिल। और यहाँ पर जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको जो क्यू वैल्यू है वो मिलने वाली है seventeen point five eight mega electron volt. तो आपने इस केस के लिए भी क्या निकाल लिया, क्यू वैल्यू निकाली जो आपकी आई seventeen point five eight mega electron volt. इसका मतलब ए पोर्शन जो है वो सॉल्व हो गया। चलो देखते हैं इसका बी पोर्शन। तो बच्चों आपकी अब है इस, अ, 28 का बी पार्ट देखोगे, जिसमें पूछा गया है consider the radius of both deuterium and tritium to be approximately two F M which is fermimeter.
What is the kinetic energy needed to overcome the Coulomb's repulsion between the two nuclei and at what temperature must the gas be heated to initiate the reaction? यहाँ पर kinetic energy for one fusion event is equal to the average thermal kinetic energy available with, with the interacting particles is 2 3 kT upon 2, where K is the Boltzmann constant, T is the absolute temperature. तो यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर ये रहा आपका ड्यूटेरियम और ये रहा ट्रिटियम। इन दोनों के बीच में कूलम्ब जो रिपल्शन हो रहा है, जैसा हमने एक क्वेश्चन और किया था, तो यहाँ पर ये अगर आ रहा है, ये आ रहा है, तो पूरा कितना हो जाता है, टू are हो जाता है। तो आप लिखोगे given radius of both deuterium and tritium कितना है, two F M, which is 2 into 10 to the power minus 15 meter. And distance क्या हो जाएगा, d is equal to 2r, which is 2 into, ये हो जाएगा 4 into 10 to the power minus 15 meter. ठीक है, फिर यहाँ पर जो आपको क्या है, कूलम रिपल्शन भी बताना है। कूलम रिपल्शन क्या होगा, Coulomb repulsion between two nuclei, जैसा कि हमने पहला देखा था, which is K E square upon two R. ठीक है, टू are क्या है, डी। ठीक, ये कितना हो जाएगा, nine into ten to the power nine, one point six into ten to the power minus nineteen का स्क्वायर अपॉन टू are कितना है, four into ten to the power minus fifteen. ये आप सॉल्व करोगे तो ये निकल कर आएगा आपका Coulomb repulsion five point seven six into ten to the power minus fourteen joule. ठीक है, अब क्या बोला है कि ये जो काइनेटिक एनर्जी है वो आपको निकालनी है, एंड यहाँ पर जो काइनेटिक एनर्जी है वो आपकी एवरेज थर्मल काइनेटिक एनर्जी के बराबर है, वो भी कितना है, two into three K T upon two, cancel हो गए। ठीक है, क्या बचा, थ्री के टी बचा। एंड यहाँ पर ये काइनेटिक एनर्जी आपने बता दी, और यहाँ पर बोला था कि जो ये काइनेटिक एनर्जी है जो रिक्वायर्ड है to overcome the Coulomb repulsion between the two nuclei, ये दोनों बराबर है। इसका मतलब ये जो थ्री के टी है ये किसके बराबर है, five point seven six into ten to the power minus fourteen के। ठीक है, आपको निकालना क्या है यहाँ पर, आप कहोगे मैम निकालना है टेम्परेचर, टी निकालना है, तो टी के फॉर्मेट में अगर देखोगे तो क्या हो जाएगा, five point seven six into ten to the power minus fourteen upon three K. यहाँ पर ये के क्या है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, जिसकी वैल्यू हमको गिवन होती है, कितनी होती है, तो आप कहोगे के होता है हमारा हमारा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट होता है in terms of joule per kelvin, that is 1.38 into ten to the power minus 23 joule per kelvin. अब जैसे मुझे के की वैल्यू पता है, यहाँ से मैं टी कैसे निकालूंगी, 5.76 into ten to the power minus fourteen upon 3 multiply 1.38 into ten to the power minus twenty three. आप इसको सॉल्व करोगे तो टी की वैल्यू आपका निकल कर आएगी यहाँ से केल्विन में, क्योंकि ये भी जूल है, ये जूल पर केल्विन है, जूल से जूल घट जाएगा, बचेगा क्या, केल्विन। आपने सॉल्व किया, सॉल्व करोगे तो कितना मिल रहा है, टी जो है आपका अप्रॉक्सीमेटली इक्वल आ रहा है 1.39 into ten to the power nine kelvin के। इसका मतलब आपने यहाँ पर ये जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर था टी, इस केस के लिए आपने कैलकुलेट कर लिया, तो आप बोलोगे hence the temperature must the gas be heated to initiate the reaction is 1.39 into ten to the power nine kelvin. कितना ज़्यादा टेम्परेचर लग रहा है, ठीक है, ज़्यादा टेम्परेचर है ना, तो इतना टेम्परेचर यहाँ पर आ रहा है आपका। अब देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन, जिसमें बोला है obtain the maximum kinetic energy of beta minus particles and the radiation frequencies of gamma decay in the decay scheme shown in the figure 13.6। So this is the figure 13.6 and you are given that AU and HG आपको गिवन है, और कौन सी रिएक्शन हो रही है, बीटा माइनस वन एमिशन यहाँ पर हो रहा है। तो अगर हम रिएक्शन लिखें 198 AU 79 का क्या करना है, बीटा माइनस, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे और ये बन जाएगा आपका eight T H G one ninety eight. साथ में यहाँ पर क्या एमिट होगा, एक इलेक्ट्रॉन एमिट होगा, साथ में एक एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल एमिट होगा। अब यहाँ पर अगर इसकी क्यू वैल्यू निकालनी है तो डेल्टा एम निकाल लेते हैं। तो डेल्टा एम क्या होगा, mass of 198 AU 79 minus mass of 198 Hg 80। यहाँ पर मैंने मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं लिए, क्योंकि वो कैंसिल आउट हो रहे हैं। कैसे मालूम मुझे, 80 माइनस मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा 79, यहाँ पर भी 79, यहाँ पर भी 79, कितने हो गए, कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यही होगा रिमेनिंग। यहाँ पर आप इसको देखोगे तो ये होगा 197.968233 माइनस six zero. इसको जब आप माइनस करोगे तो ये आपको मिलेगा zero point zero zero one four seven three U. ये आपको क्या मिल गया, डेल्टा एम। इसको आप कन्वर्ट कर लोगे तो कितना हो जाएगा, zero point zero zero one four seven three multiply nine thirty one point five M E V upon C square. और इसको अगर आप क्यू वैल्यू निकालोगे तो क्या हो जाएगा, zero point zero zero one four seven three multiply nine thirty one point five M E V upon C square multiply C square से ये हो गया कैंसिल आउट और ये निकल कर आएगा one point three seven two mega electron volt. तो आपकी क्यू वैल्यू निकल आई इस रिएक्शन के लिए, ठीक है। चलो क्यू वैल्यू हम यहाँ पर इसकी लिख देते हैं, which is one point three seven two mega electron volt. Okay, इतनी बात हमें यहाँ तक पता चल गया कि हमें कैसे क्यू वैल्यू निकालनी, इतनी देर से निकाल रहे हैं, हमने निकाल ली। अब जैसे मुझे क्यू वैल्यू मिली, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इस, अ, ए यू की, तो यहाँ पर कुछ एमिशन हो रहा है बीटा माइनस। एक बार अगर मैं एमिशन मान लूँ कि यहाँ से वो डायरेक्टली इस वाली स्टेट में आ गया है, ठीक, <clears throat> कैसे आया, पहले वो यहाँ गया होगा और यहाँ से वो यहाँ गया होगा। अब ऐसी न्यूक्लियाई में भी एक्साइटेड स्टेट होती हैं, तो हम मान लेते हैं कि ये जो ए यू है ये पहले इस वाले पे गया जहाँ पर उसे एक्साइटेड स्टेट मिलती है एच जी स्टार, और फिर वो पहुंचा एच जी पर। क्या हुआ है यहाँ पर, आप कहोगे ये बीटा टू एमिशन यहाँ पर हुआ है, ठीक है, यहाँ तक हमने समझ लिया। यहाँ से यहाँ पे कितनी एनर्जी रिलीज हो रही है, तो आप कहोगे मैम यहाँ पर हमें पता है कि one point three seven two mega electron volt है, और यहाँ की कितनी है, यहाँ से यहाँ तक आने की कितनी है, zero point four one two mega electron volt है। अब मैं अगर निकालना चाहूँ इस बीटा टू माइनस में कितनी होगी, one point three seven two minus zero point four one two, ये कितना कैलकुलेट होकर आएगा, zero point nine six zero mega electron volt beta two minus emission में जो एनर्जी होगी वो ये होगी। ये क्या हो जाएगी, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी इस वाले केस के लिए। तो मैं वो भी यहाँ पर लिख देती हूँ, maximum kinetic energy for beta two minus के लिए कितनी आई, zero point nine six zero mega electron volt. ठीक, इतनी बात भी हो गई। अब मैं दूसरा अगर केस लूँ कि पहले यहाँ से ये जो ए यू है इस वाले लेवल पर आया होगा, फिर वो यहाँ से डायरेक्टली यहाँ पर आ गया होगा, जहाँ पर कौन सा एमिशन हो रहा है, गामा वन एमिशन हो रहा है। तो मैं मान लूँ ए यू पहले कहाँ गया होगा, एच जी डबल स्टार कर लो, और फिर वहाँ से वो आया है कहाँ पर? 198 एच जी एट्टी पर। अब यहाँ पर हो रहा है बीटा माइनस एमिशन और यहाँ से यहाँ तक जो एमिशन वो मैंने मान लिया है गामा वन। अब ये मुझे यहाँ से यहाँ तक आने का तो मुझे पता है कितनी एनर्जी लग रही होगी, 1.372 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट अभी हमने निकाला था। अब यहाँ से यहाँ तक, यहाँ पर अगर जीरो है तो यहाँ से यहाँ तक कितना लग रहा होगा, यही एनर्जी होगी, दैट इज 1.088 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ पर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी किसकी, beta minus beta one minus emission की कितनी हो जाएगी, 1.372 माइनस 1.088। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो कितना मिलेगा, 0.284 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ पर जो maximum kinetic energy for beta minus one emission भी निकल आया, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई, 0.284 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक हमने कर लिया इस चीज़ को। अब क्या करना है, यहाँ पे क्या निकालना है, हमें निकालना है रेडिएशन फ्रीक्वेंसी म्यू निकालनी है decays in the decays scheme, ठीक, वो निकालते हैं। अब यहाँ पर हमें क्या निकालना है, ये रेडिएशन फ्रीक्वेंसी निकालनी है। तो अगर हम यहाँ पर देखें जब गामा वन एमिशन हो रहा है उसमें क्या हो रहा है, इस लेवल से वो ग्राउंड जीरो वाले लेवल पर आ रहा है, है ना। तो आप यहाँ पे लिखोगे as shown in figure gamma one emission में क्या हुआ, एनर्जी क्या हो गई है, ई वन क्या होगा 1.088 minus zero which is 1.088 mega electron volt. इतनी एनर्जी एमिट हुई, ठीक है। ये क्या है, जब गामा वन एमिशन हो रहा है मतलब एनर्जी ऑफ फोटोन आ रही है, मतलब E one is equal to H nu one होता है। हमें यहाँ से क्या कैलकुलेट करना है, हमें रेडिएशन फ्रीक्वेंसी निकालनी है, मतलब म्यू वन निकालना है इस गामा वन के लिए। तो म्यू वन क्या हो जाएगा, ई वन अपॉन एच हो जाएगा, where H is the Planck's constant. अब यहाँ पर ई वन है 1.088 mega electron volt, that means ten to the power six electron volt. One electron volt is equal to the one point six into ten to the power minus nineteen joule, उसका भी मल्टीप्लाई कर दो, जूल में हो जाएगा। और यहाँ पर क्या है, six point six three into ten to the power minus thirty four. इसको जब आप सॉल्व करोगे तो क्या निकल कर आएगा आपका, म्यू वन निकल आएगा, मतलब आपकी रेडिएशन फ्रीक्वेंसी निकल आएगी फॉर गामा वन एमिशन के लिए। कितनी आ रही है?
Two point six three seven into ten to the power twenty hertz. तो आपका ये क्या निकल आया, गामा वन के लिए रेडिएशन फ्रिक्वेंसी निकल आई। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ म्यू वन क्या आया है मेरा, two point six three seven into ten to the power twenty hertz, क्योंकि ये फ्रिक्वेंसी है तो हर्ट्स में हो गई। अब अगर बात करें इस गामा टू एमिशन की, तो गामा टू एमिशन में क्या हो रहा है, यहाँ पर एनर्जी कितनी है, तो आप कहोगे ई टू है मेरा zero point four one two minus zero which is zero point four one two mega electron volt, यही है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं ई टू निकालूँ तो क्या होगा, H nu two, nu two क्या हो जाएगा, E two upon H. E two क्या है मेरा zero point four one two into ten to the power six multiply one point six into ten to the power minus nineteen divided by six point six three into ten to the power minus thirty four. यहाँ से आपका म्यू टू कैलकुलेट होकर आएगा nine point nine eight into ten to the power nineteen hertz. चलो म्यू टू भी निकल आया। इस वाले केस गामा टू रेडिएशन के लिए मेरी जो रेडिएशन फ्रिक्वेंसी है वो भी निकल आई। अब बात किसकी बची है हमारे पास, गामा थ्री की। गामा थ्री में अगर आप ई थ्री देखोगे तो किस लेवल से आ रहा है, इस लेवल से, वो इस लेवल लेवल पर आ रहा है, मतलब ई थ्री क्या हो जाएगा one point zero eight eight minus zero point four one two. आप इसको माइनस करोगे तो कितना आ रहा है, zero point six seven six mega electron volt. जैसे ही मुझे मेरा ई थ्री मिला, यहाँ से मैं अपना म्यू थ्री निकाल लूंगी। किस तरीके से, सेम प्रोसेस से। जैसे ही आप लिखोगे mu three is equal to E three upon H which is equal to zero point six seven six multiply ten to the power six multiply one point six into ten to the power minus nineteen upon six point six three into ten to the power minus thirty four. Solve करोगे जो आपकी म्यू थ्री की वैल्यू आएगी one point six three nine into ten to the power twenty hertz. तो आपने यहाँ पर इसके लिए म्यू थ्री भी निकाल लिया, मतलब यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी भी कैलकुलेट हो गई जो कि आपकी थी maximum kinetic energy for beta minus one particle, वो भी आपने निकाल लिया। एंड जो फ्रीक्वेंसी रेडिएशन है डिफरेंट गामा रेडिएशन में वो आपने निकाल लिया। जब गामा वन एमिशन हुआ तब कितनी है, गामा टू हुआ तब कितनी है, गामा थ्री हुई तब कितनी है। इसका मतलब पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, कुछ छूटा तो नहीं, नहीं छूटा है। तो चलो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है हमारा थर्टी क्वेश्चन जिसमें बोला है calculate and compare the energy released by fusion of one K G of hydrogen deep within the sun and B में है fission of uranium two thirty five one K G in a fission reactor. पहले हम देखते हैं अपना ए जिसमें बोला है कि सन के अंदर जब आपका हाइड्रोजन है उसमें वन के जी तो क्या फिजन प्रोसेस में क्या एनर्जी रिलीज हो रही है। जब सन के अंदर आपका हाइड्रोजन होता है तो वहाँ पर लगते हैं आपके चार हाइड्रोजन आइटम जो आपके देते हैं फोर टू एच ई और साथ ही में कुछ एनर्जी रिलीज करते हैं। और एनर्जी जो ये रिलीज करते हैं ये आप लेते हैं twenty six mega electron volt. ये आपकी NCERT में भी गिवन है कि जब सन की सन में ऐसी रिएक्शन होती है फ्यूजन प्रोसेस तो वहाँ पर एनर्जी इतनी रिलीज होती है। अब यहाँ पर ये वन एच वन दिख रहा है, ये वन एच वन का मतलब क्या है कि आपके एक ग्राम में कितने हैं, कितने एवोगैड्रो नंबर है एन ए। तो यहाँ पर कितने की बात की है, वन के जी की, मतलब थाउजेंड ग्राम्स की। तो थाउजेंड ग्राम्स में कितने हो जाएंगे, एन ए मल्टीप्लाई थाउजेंड। अब अगर मैं नंबर ऑफ आइटम्स निकालूं इन हाइड्रोजन इस, आ, इस प्रोसेस के अंदर, तो क्या हो जाएगा, N A multiply thousand upon four which is six point zero two three into ten to the power twenty three multiply thousand upon four. अब यहाँ पर ये कितने हो गए, ये नंबर ऑफ आइटम्स आ गए मेरे, ठीक है। मुझे क्या कैलकुलेट करना है इस केस के लिए, energy released of one KG of hydrogen deep within sun. तो ये किसके लिए निकाल रही हूँ मैं, वन केजी के लिए। और इतनी एनर्जी रिलीज करते हैं फ्यूजन प्रोसेस में, उसका मैं मल्टीप्लाई कर दूंगी तो मेरी टोटल एनर्जी रिलीज आ जाएगी वन केजी में number of items multiply energy release इतनी है, ठीक है। तो six point zero two three into ten to the power twenty three upon four multiply thousand multiply twenty six mega electron volt. इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपका कैलकुलेट होकर आएगा thirty nine point one six into ten to the power twenty six mega electron volt. तो यहाँ पर आप बोल दोगे कि जब ये फ्यूजन प्रोसेस हो रही है हाइड्रोजन की सन के अंदर वन के जी जब हाइड्रोजन है उसमें कितनी एनर्जी रिलीज हो रही है, इतनी हो रही है। पहले क्या कैलकुलेट करना, नंबर ऑफ आइटम्स कैलकुलेट कर लेने हैं हमको वन के जी में, फिर जितनी रिलीज होती है एक फ्यूजन प्रोसेस में तो उतने नंबर ऑफ आइटम्स में इतनी हो रही है। बात हो गई ना क्लियर। चलो देखते हैं इसका बी पार्ट। तो बच्चों इसके बी पार्ट में क्या बोला है कि जब फ्यूजन प्रोसेस हुई है one K G of uranium two thirty five, इसका मतलब क्या होगा, फिर से वही है कि क्या होता है, वन मोल में कितने ग्राम्स होंगे, टू थर्टी फाइव ग्राम्स। इसका मतलब एन एक में two thirty five grams, one gram में कितना हो जाएगा, एन ए अपॉन टू थर्टी फाइव। यहाँ पर बात कितनी हो रही है, थाउजेंड ग्राम्स की, तो कितना हो जाएगा N A upon two thirty five multiply thousand. तो आपके नंबर ऑफ यूरेनियम आइटम्स कितने हो जाएंगे, कितने, which is equal to six point zero two three into ten to the power twenty three multiply thousand upon two thirty five. अब जब यहाँ पर फिजन रिएक्टर में जब यूरेनियम की प्रोसेस होती है तो वहाँ पर एनर्जी कितनी रिलीज होती है, तो आप कहोगे यहाँ पर क्यों रहता है two hundred mega electron volt, approximately इतना ही रहता है, आपके एनसीईआरटी में भी दिया गया है। अब इतने थाउजेंड ग्राम्स में अगर आपको एनर्जी रिलीज निकालनी है कितनी हो जाएगी, तो ये जो आपके नंबर ऑफ आइटम्स है मल्टीप्लाई एनर्जी जो आपकी एक फिजन प्रोसेस में निकलती है उतनी।
मल्टीप्लाई 200, कितना आएगा ये कैलकुलेट होकर? 5.1 into ten to the power 26 mega electron volt आपकी आ गई है इस बी पार्ट के लिए। हम मान लेते हैं कि जो हमने फर्स्ट पार्ट में कैलकुलेट करा वो ई वन है और ये जो आपका कैलकुलेट होकर आया ये आपका ई टू है। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि पहले बोला था कैलकुलेट, हमने कैलकुलेट कर ली। अब क्या बोला है कि कंपेयर भी करना है। अगर मैं ये भूल जाती तो आपका आधा क्वेश्चन सॉल्व होता। कंपेयर करने चलेंगे तो डिवाइड कर देते हैं दोनों को, E one upon E two करोगे तो क्या होगा, thirty nine point one six into ten to the power twenty six upon five point one into ten to the power twenty six, ये हो गया कैंसिल, ये आपका कैलकुलेट होगा कितना आ गया, E one upon E two आपका कैलकुलेट होकर आया seven point six five E six five. इसका मतलब ई वन जो है वो क्या है, seven point six five times है इस ई टू के। तो आपने ये कंपेयर भी कर लिया, कोई दिक्कत हुई नहीं हुई। तो आप कह दोगे the energy released in hydrogen deep with, uh, deep within the sun is seven point six five times more than that of E two. ठीक है, तो बात हो गई क्लियर। ई वन का आपका रिलेशन आ गया, कंपैरिजन भी हो गया, कैलकुलेट भी हो गया। इसका मतलब अब देखते हैं जल्दी से अपना अगला क्वेश्चन। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है हमारा आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन जिसका नंबर है 34। 31 में क्या बोला है, suppose India had a target of producing by 2020 AD is two into ten to the power five megawatt of electric power and 10% of which was to be obtained from nuclear power plants. Suppose we are given that on an average the efficiency of utilization conversion to electrical energy or thermal energy produced in a reactant reactor was 25%. How much amount of fissionable uranium would our country need per year by 2020? Take the heat energy per fission of uranium 235 is 200 mega electron volt. तो आप अगर यहाँ पे देखोगे तो गिवन क्या है आपके पास, इलेक्ट्रिक पावर जो जनरेट करने का टारगेट है वो कितना है, electric power to be generated कितना है, two into ten to the power five megawatt. Okay, जिसको आप लिख सकते हो two into ten to the power five into ten to the power six watt, which is two into ten to the power eleven watt. ठीक है, ये आपने इलेक्ट्रिक पावर के बारे में बता दिया। फिर क्या बोला है कि इसकी जो 10% है वो किससे जनरेट हो रही है, आपकी न्यूक्लियर पावर प्लांट से हो रही है। 10% generated from nuclear plants. तो ये कितनी हो जाएगी, 10% ऑफ दिस वन। अब मैं यहाँ पर अगर देखूं ध्यान से तो मेरा वॉट क्या होता है, तो आप कहोगे ये होता है जूल पर सेकेंड। ठीक है, तो अगर मैं इस जूल पर सेकंड को ईयर में कन्वर्ट करूं तो यहाँ पर मुझे क्या चाहिए, जूल पर ईयर एक साल में चाहिए। तो किससे मल्टीप्लाई करूंगी, तो एक साल में कितने डेज होते हैं, तो आप कहोगे 365 डेज होते हैं। 365 into twenty four into sixty into sixty thirty six hundred, and ये क्या हो जाएगा, जूल पर ईयर में हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक मैंने पूरी साल भर की बात कर ली। अब क्या बोला है कि यहाँ पर जो थर्मल एनर्जी प्रोड्यूस्ड हो रही है रिएक्टर में वो कितनी है, 25% है। ठीक है, और यहाँ पे क्या दिया है कि heat energy per fission of 235 uranium कितनी है, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, तो यहाँ पर इसका 25% क्या हो रहा है, रिएक्टर से थर्मल एनर्जी प्रोड्यूस्ड कितनी हो रही है, 25%। तो इसका 25% कितना हो जाएगा, 25 upon hundred multiply 200, which is equal to 50 mega electron volt, which is 50 into 10 to the power 6 multiply 1.6 into 10 to the power minus 19 joule. ये आपका हो जाएगा 80 into 10 to the power minus 13 joule. तो इतने अमाउंट ऑफ जो एनर्जी है वो किस में कन्वर्ट हो गई है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई है इतनी। ठीक है, अब क्या निकालें यहाँ पर आपको कैलकुलेट क्या करना है, how much amount of fissionable uranium है। अब मैं यहाँ पे कैलकुलेट कर लेती हूँ total number of items. Total number of items यहाँ पे किस तरीके से कैलकुलेट होंगे, तो मैं यहाँ पर निकाल रही हूँ कि required number of items for fission in one year में कितने नंबर ऑफ आइटम्स हमें रिक्वायर्ड होंगे, तो वो हो जाएंगे टोटल एनर्जी, हीट एनर्जी जो आपने एक साल की निकाली है वो, वो कितनी हो जाएगी, टोटल एनर्जी कितनी है, तो आप कहोगे ten upon hundred multiply two into ten to the power eleven multiply three sixty five multiply twenty four hundred multiply thirty six hundred upon eighty into ten to the power minus thirteen. तो इससे क्या हो जाएंगे, आपको एक साल के अंदर इतने नंबर ऑफ आइटम्स की ज़रूरत पड़ेगी जितनी एनर्जी लग रही है और जितनी हीट एनर्जी मतलब जितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही थी वो वाली एनर्जी। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपका निकल कर आएगा Seven eight eight four double zero into ten to the power twenty three, इतने number of items for fission उसको एक साल में लगने वाले हैं इस प्रोसेस के अंदर। ठीक है, ये आपका निकल आया। ओके, अब क्या करें, अब आपको बताना क्या है कि यहाँ पर यूरेनियम जो फिजनेबल यूरेनियम है वो ट्वेंटी ट्वेंटी तक कितना हमारी कंट्री को नीड होगा। तो पहले हम बात करें अगर यूरेनियम टू थर्टी फाइव की, तो जहाँ पर होते हैं एन ए में, अ, वन मोल में कितना ग्राम है, टू थर्टी फाइव ग्राम है, तो वन ग्राम में कितने हो जाते हैं, वो वाला कंसेप्ट अपन यूज करने वाले हैं। तो यहाँ से हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं वन मोल में हमें ज़रूरत है टू थर्टी फाइव ग्राम की, या फिर आप कह सकते हो कि वन ग्राम में हमें ज़रूरत है one upon two thirty five की, और आप कह सकते हो N A upon two thirty five की। ओके ओके, अब यहाँ पर पूरे साल भर का पूछा है तो किसमें होगा, केजी में होगा। अगर मैं यहाँ से ये कहूँ कि एन ए में टू थर्टी फाइव ग्राम है तो कुछ गलत है? नहीं है ना। अब मुझे अगर इसे केजी में चाहिए, क्योंकि पूरे साल भर की बात हो रही है, तो केजी में ले लूँ तो कितना हो जाएगा, two thirty five multiply ten to the power minus three K G N A में इतने होंगे कि नहीं हो जाएंगे? ठीक, अभी तक हम ये वाला कंसेप्ट यूज कर रहे थे, यहाँ पर पूरे साल की बात हो रही है तो इसलिए हमने केजी में रख लिया है उसको। अब यहाँ पर ये तो एन ए में इतना है, तो मेरे पास नंबर ऑफ आइटम्स कितने हैं, इतने। तो मैं यहाँ पर अगर इतने आइटम्स में निकालूं, अगर मैं कहूँ कि वन आइटम्स में ये हो जाएगा two thirty five multiply ten to the power minus three upon N A, और यहाँ पर अब नंबर ऑफ आइटम्स है मेरे seven eight eight four double zero into ten to the power twenty three में कितने हो जाएंगे, two thirty five multiply ten to the power minus three upon इतना, और यहाँ पर कितने अब नंबर ऑफ आइटम्स हैं, तो इतने नंबर ऑफ आइटम्स का हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। आई बात समझ में? बात सिर्फ इतनी सी है जो समझने वाली है कि अभी तक हम ये वाला लॉजिक हर जगह यूज कर रहे थे। अब अगर हमें ईयरली कैलकुलेट करना है तो एन ए में टू थर्टी फाइव ग्राम है, तो एन ए में टू थर्टी फाइव ग्राम की जगह पर केजी में कन्वर्ट करके लिखूं तो इतना होगा। एन ए क्या होते हैं, पर आइटम्स के बेसिस पर होते हैं, तो वन आइटम में कितने हो जाएंगे, two thirty five into ten to the power minus three upon N A. हमने नंबर ऑफ आइटम्स जो है एक साल में लग रहे हैं यूरेनियम के वो निकाल के रखे इतने seven eight eight four double zero into ten to the power twenty three items लग रहे हैं। तो इतने अगर वन आइटम्स में उसका इतना खर्च हो रहा है, क्या मास इतना अगर वन आइटम में उसको मास रिक्वायर्ड है, तो इतने नंबर ऑफ आइटम्स में कितना अमाउंट ऑफ यूरेनियम पूरी कंट्री को रिक्वायर्ड होगा, वही क्वेश्चन है। तो हमने मल्टीप्लाई कर दिया। इसको जब आप सॉल्व करोगे क्या है, देखो फिर से मैं इसको क्लियरली लिख देती हूँ, two thirty five into ten to the power minus three upon six point zero two three into ten to the power twenty three multiply seven eight eight four double zero into ten to the power twenty three. ये तो हो गए कैंसिल आउट। यहाँ से जो आपका अमाउंट होगा किसका, यूरेनियम का, जो हमारी कंट्री को रिक्वायर्ड है, वो निकल कर आएगा three point zero seven six into ten to the power four K G. तो आप यहाँ पर लिख दोगे hence the mass of fissionable uranium required by our country per need per year by twenty twenty is three point zero seven six into ten to the power four kg. Mass needed per year किसका मास है, तो आप बोलोगे 235 यूरेनियम का मास इतना रिक्वायर्ड है। तो आपसे कभी भी पूछ लिया जाए, अभी 2020 का पूछा है, 2021 का पूछ लिया जाए, 2020 से 2021 का, लॉजिक रहेगा ये, कंसेप्ट रहेगा ये कि पहले आपको निकाल लेना है कि पूरे साल भर में कितने नंबर ऑफ आइटम्स रिक्वायर्ड है। किसी भी आइटम, किसी भी न्यूक्लियाई की बात अगर हो रही है, किसी भी एलिमेंट की वहाँ पर बात हो रही है, तो जैसे आप वो निकालोगे तो उसके थ्रू आपके लिए मास निकालना काफ़ी सिंपल हो जाएगा। ऑल्दो वहाँ तक की प्रोसेस थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, लेकिन एक दो बार अगर सॉल्व कर लोगे ना तो आई थिंक ये हो जाएगा। इसका मतलब हमने आज के सेशन का अपना लास्ट क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया है। तो बच्चों आई होप आज का सेशन रहा होगा आपके लिए यूजफुल। फिर मिलेंगे अगले सेशन में। और आप जानते ही हैं LearnoHub फ्री है पर बेस्ट, और यहाँ पर आपको मिलता है physics, chemistry, biology, maths absolutely for free at LearnoHub.com. Thank you.